नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, सभी को गुड इवनिंग और आप सभी का Youth Pathshala के प्लेटफॉर्म पे हार्दिक स्वागत है मेरे प्यारे साथियों। आ, आज हम आपके लिए क्या लेके आए हैं, वही चेतक आरबीडी पब्लिकेशन की एनसीईआरटी की बुक लेकर आए हैं इतिहास की, जो कौन सी श्रृंखला है हमारी कक्षा छः से कक्षा बारह की जो श्रृंखला चल रही है उसके अंदर हम ले रहे हैं क्लास सेवन, मतलब कक्षा सात का चैप्टर नंबर सात, मतलब चैप्टर नंबर सेवन ले रहे हैं। अभी तक हमने चैप्टर नंबर एक से लेकर छः तक चैप्टर देखे हैं, जिसमें हमने हमारे इस चैप्टर से जो रिलेटेड आते हैं, हमने हमारा दूसरा चैप्टर था, तीसरा और चौथा चैप्टर आता है नए राजा और उनके राज्य, उनके राज, उनके राजवंश का उदय कैसे हुआ था, वहाँ पर शासन प्रणाली कैसे थी, कौन से राजा आए थे, ठीक है ना। हमने त्रिपक्षीय संघर्ष के बारे में देखा था चैप्टर नंबर टू में। तीसरे चैप्टर में हमने क्या देखा था दोस्तों, जो दिल्ली के सुल्तान आए थे उन सुल्तानों के बारे में अध्ययन किया था कि कौन-कौन से सुल्तान आते हैं दिल्ली के अंदर, ठीक है ना, कौन से राजपूतों का काल रहा था, कौन से मुस्लिम वर्ग वहाँ पे आते हैं, हमने उन सभी के बारे में, अफगानी के, ईरानियों के बारे में, सभी के बारे में वहाँ पे अध्ययन किया था। फिर हमने चैप्टर नंबर पाँच और छः में देखते हैं, ठीक है ना, वहाँ पे शिल्पकार आ जाते हैं, कर प्रणाली आ जाती है, जैसे मंडी और हट हमने पढ़े थे, उन सभी के बारे में देखा था। आज हम देखेंगे हमारा चैप्टर नंबर सेवन, कौन सा चैप्टर नंबर सेवन है, उसमें क्या बताया जा रहा है दोस्तों आपको, इसमें बताया जा रहा है कि यहाँ पर किस प्रकार की जनजातियाँ, किस प्रकार की दोस्तों जनजातियाँ हुआ करती थी, और क्या पूछा जा रहा है ये जनजातियों के बारे में खानाबदोश, ठीक है ना, और एक बसे, एक बसे हुए समुदाय के, और एक बसे मतलब यहाँ पर क्या आएगा दोस्तों, एक जगह, ठीक है ना, एक जगह बसे हुए समुदाय के बारे में यहाँ पे हम बात करेंगे, ठीक है दोस्तों, कि क्या कि जनजातियां, खानाबदोश और एक जगह है, एक जगह बसे हुए समुदाय के बारे में। तो हमारा जो चैप्टर नंबर दो, तीन और चार में हमने देखा था कि किस प्रकार वहाँ पर क्या होता है, नए राजवंशों का उत्थान होता है या नए राज्यों का उदय होता है और उनका किस प्रकार पतन भी होता है, हमने इन सब के बारे में देखा था। उस, उस समय क्या होती है दोस्तों, काफ़ी सारी वहाँ पे क्या होती है, उठापटक हुआ करती है। क्या होती है वहाँ पे, उठापटक होती है, किस कौन कौन से प्रकार की, जैसे हम ले सकते हैं वहाँ पर आर्ट मतलब कला में क्या उठापटक होती है, किसमें आर्ट मतलब कला में किस प्रकार की होती है, उसमें हम ले सकते हैं शिल्पकारियों में या दस्तकारियों में, या किस प्रकार के गुड्स मतलब उत्पादन, या किस प्रकार का प्रोडक्शन वहाँ पर उसके उत्पा-, प्रोडक्शन की जो गतिविधियाँ होती हैं, ठीक है ना, वो किस प्रकार की होती है। नए शहरों की खोज भी होती है दोस्तों, ठीक है, वहाँ पर आपकी एग्रीकल्चर है, किस प्रकार की क्या चीज़ें वहाँ पर फल फूल रही होती है, उन सभी के बारे में हमने वहाँ पर एक चर्चा की थी, ठीक है। फिर क्या होता है दोस्तों, एक लंबे समय का जो गैप आता है अंतराल के बाद, हम देखते हैं कि काफ़ी सारी जो महत्वपूर्ण क्या होती है वहाँ पर जो राजनीतिक घटनाएं घटित होती है या आर्थिक रूप में से परिवर्तन आते हैं या कोई सामाजिक रूप से परिवर्तन आते हैं, ये तीन परिवर्तन एक समाज, एक शहर के लिए बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। कौन कौन से दोस्तों? राजनीतिक, सामाजिक और आर्थिक परिवर्तन। ये परिवर्तन आने से क्या कि वहाँ पर लेकिन लेकिन सामाजिक परिवर्तन क्या होता है, हर जगह एक समान नहीं हुए थे। क्यों? क्योंकि हर प्रकार के जो जैसे जो नए नए आपके शासन वर्ग आता है, जो हर प्रकार का शासक वर्ग आया था, ठीक है ना दोस्तों। जैसे हम बात करते हैं, जैसे अगर बात करेंगे राजपूत शासक वर्ग आ गया तो वहाँ पे सामाजिक जो परिवर्तन होंगे वो अलग हिसाब से होंगे। अगर वहाँ पे कोई अफगान आ गया, क्या आ गया दोस्तों, अफगानी आ गया, तो अलग प्रकार के परिवर्तन होंगे। अगर कोई ईरानी आता है तो हम आप समझ सकते हैं जिस प्रकार का जो समुदाय आएगा तो उसी प्रकार के क्या होंगे वहाँ पे सामाजिक परिवर्तन होते हैं, ठीक है दोस्तों। लेकिन और, और फिर क्या हुआ, जो उस समय हम देखते हैं जो उपमहाद्वीप हुआ करता था वहाँ पर उसके बड़े हिस्से में एक समाज वर्ण के नियम अनुसार पहले से वहाँ पे हमने क्या देखा था, हमने कक्षा छः की जब हमने बुक का अध्ययन किया था, कक्षा छः की जब हम बुक का अध्ययन करते हैं तो हमने वहाँ पे देखा था कि जो समाज में जो वर्ण व्यवस्था थी उसको विभाजित कर दिया गया था। तो वो वो नियम क्या थे वहाँ पे पहले से विद्यमान पड़े थे। फिर जैसे बताया गया था यहाँ पर कि ब्राह्मणों द्वारा कुछ आइडिया आइडिया दिए गए थे, जो नियम थे बड़े बड़े राज्यों के राजाओं द्वारा उनको एक्सेप्ट कर लिया गया था, ठीक है दोस्तों। उनको क्या कर लिया गया वहाँ पे एक्सेप्ट कर लिया गया था, ठीक है। उनमें क्या होता है, जैसे हमने देखा था हड़प्पा और सिंधु घाटी सभ्यता काल में कि एक पूर्व ऊंच ऊंचा एक, एक ऊंचा टीला हुआ करता था, एक नीचा टीला हुआ करता था। तो वैसी प्रकार के क्या थे कि एक उच्च वर्ग हो गया, एक निच एक निम्न वर्ग हो गया था। मतलब एक अमीर वर्ग और एक गरीब वर्ग के बीच का जो फासला था वो धीरे धीरे क्या लगना क्या था दोस्तों, बढ़ने लगा था, ठीक है दोस्तों। और फिर बात करते हैं हम हमारे चैप्टर नंबर थ्री की क्लास सेवन के, तो उसमें क्या था कि दिल्ली के सुल्तानों और मुगलों के काल में क्या था दोस्तों, श्रेणीबद्ध समाज ज़्यादा जटिल हो गया था। क्या हो गया था? श्रेणीबद्ध समाज ज़्यादा जटिल हो गया था। तो ये क्या था कि हमने पिछले चैप्टर को इस चैप्टर से एक जोड़ने का एक रिलेवेंस देखा है यहाँ पर। अब हम यहाँ पर देखेंगे कि बड़े शहरों से अलग क्या हुआ करते थे जनजातीय समाज, ठीक है दोस्तों। बड़े शहरों से जनजातीय समाज कैसे अलग हुआ करते थे उनके बारे में देखेंगे, ठीक है दोस्तों। जैसे दूसरे तरह के समाज भी उस समय मौजूद थे, ठीक है ना, दूसरे तरह के समाज भी उस समय क्या थे, मौजूद हुआ करते थे। बात करेंगे यहाँ पर दूसरे तरह के समाज के बारे में, ठीक है दोस्तों। अब जो इस जो ये महाद्वीप था दोस्तों, इस महाद्वीप में क्या था कि कई समाज क्या थे, ब्राह्मणों द्वारा जो जो उन ब्राह्मणों द्वारा जो नियम दिए गए थे, कौन से नियम बात करेंगे यहाँ पर हम ब्राह्मणों द्वारा दोस्तों सामाजिक नियमों की बात करेंगे।
किसकी बात करेंगे? ब्राह्मणों द्वारा जो सामाजिक नियम दिए गए थे। सामाजिक नियम कैसे दिए गए थे? उनके द्वारा जो विधि विधान दिए गए थे, क्या दिए थे कि विधि विधान, या उनको क्या बोल सकते हैं हम, कर्मकांड, ठीक है ना। उनके द्वारा जो सामाजिक नियम या कर्मकांड दिए गए थे को वो लोग क्या थे, नहीं मानते थे। वो जो दूसरा समाज था उन नियमों को क्या करता था, इन सामाजिक नियमों को वो नहीं माना करता था, ठीक है ना दोस्तों, ठीक है। तो ये सिंपल हो गया। तो वो अलग क्यों था दोस्तों वो समाज, दूसरा समाज, कि वो जो वैदिक काल से जो नियम बनाए गए थे उन नियमों का वो पालन नहीं किया करता था, ठीक है दोस्तों। और न ही वो किसी असमान वर्गों में विभाजित थे। असमान वर्ग कैसे हो गए दोस्तों, अभी आपको अभी आपको एक चीज़ बताता हूँ, यहाँ पे क्लियर हो जाएगा। असमान वर्ग में विभाजित नहीं था। असमान वर्ग में विभाजित होने मतलब वो ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, इन इस या किसी प्रकार के वर्ग में वो विभाजित नहीं था, सभी एक समान हुआ करते थे। तो अक्सर ऐसे समाजों को क्या कहा जाता था दोस्तों, अक्सर ऐसे समाजों को क्या कहा जाता था, आपके जनजातीय समाज कहा जाता था, ठीक है ना दोस्तों। अक्सर ऐसे समाज को क्या कहा जाता था, जनजातीय समाज कहा जाता था, कहा जाता था। तो हम दोस्तों जनजातीय समाज किसे कहा जाता है, उसका एक छोटे से रूप में इसकी क्या परिभाषा देख सकते हैं। ऐसे समाज जिनका आधार एक हुआ करता था, जो समान वर्ग में ही हुआ करता था, मतलब जो असमान वर्गों में विभाजित नहीं हुआ करते थे, वे समाज क्या कहलाते थे, जनजातियां क्या कहलाती थी, ठीक है दोस्तों। और प्रत्येक जनजाति के सदस्य क्या कहते करते थे, नातेदारी के बंधन से जुड़े हुए हुआ करते थे। किससे दोस्तों, किससे, नातेदारी के संबंध से जुड़ा हुआ करते थे। किसके संबंध से, नातेदारी के संबंध से जुड़े हुआ करते थे, ठीक है ना दोस्तों। हाँ, तो नातेदारी के तो कई जनजातियाँ क्या होती थी कि वहाँ पर अपना जो जीविकोपार्जन आता है, क्या वर्ड आता है दोस्तों, एक वर्ड आता है जीविकोपार्जन। जीविकोपार्जन का मतलब क्या है, अपने जीवन का उपार्जन किसके किसके माध्यम से करते थे वो, वो अपने जीवन का माध्यम दोस्तों कृषि के माध्यम से करते थे। किसके माध्यम से, कृषि के माध्यम से अपने जीवन का यापन करते थे। मतलब जो उनका जो खाने पीने का ये रहने का जो भी खर्चा होता था वो किसके माध्यम से निकालते थे, वो एग्रीकल्चर के माध्यम से अपने वो करते थे। और कुछ दूसरी जनजातियाँ क्या करती थी दोस्तों, यहाँ पर आपका जब चैप्टर स्टार्ट होता है तो हमने क्या लिया था दोस्तों, खानाबदोश।
क्या क्या एक वर्ड आया था, खाना, खानाबदोश, जो क्या करती है, एक जगह से दूसरी जगह पर घुमा करती है। खानाबदोश का मतलब क्या होता है, जो एक स्थान से दूसरे स्थान पर विचरण करती है। किस लिए विचरण करती है, अपना जीविकोपार्जन करने के लिए करती है। मतलब वो क्या करती है, एक वो, वो जनजाति क्या हो सकती है दोस्तों, एक तरह से एक संग्राहक भी हो सकती है। संग्राहक क्या करती है, अब कुछ उत्पादों का क्या करती है, संग्रह कलेक्शन कर किया करती है। ठीक है दोस्तों, तो वो क्या करती थी कि वो शिकार के माध्यम से, किसके माध्यम से, जब हमने आरंभिक मानव जीवन के बारे में पढ़ा था तो हमने देखा था खानाबदोश का मतलब, तो वो क्या करते थे, या वो शिकारी हुआ करते थे, या वो क्या होते थे, संग्राहक हुआ करते थे, या वो क्या हुआ करते थे दोस्तों, सबसे पहले उनके पास क्या आया, पशुपालन का माध्यम आया था, तो वो क्या थे, आपके पशुपालक हुआ करते थे। ठीक है दोस्तों, लेकिन मुख्यतः क्या होता था, मतलब रेगुलर सामान्यतः उनके जीवन में क्या हुआ करता था, वे अपने निवास स्थान के प्राकृतिक संसाधन जो हुआ करते थे, नेचुरल रिसोर्सेज जो, जो हुआ करते थे, उनका वो क्या करते थे दोस्तों, नेचुरल रिसोर्सेज का क्या किया करते थे वो, नेचुरल रिसोर्सेज का आपके पूर्णतः उसका उपयोग किया करते थे, उसका जो यूज होता था वो कम्प्लीटली उनका यूज किया करते थे, और उन जो गतिविधियां होती थी उनका मिला जुला रूप वो अपनाया करते थे। क्या करते थे, मिला जुला रूप वो अपनाया करते थे। ठीक है दोस्तों, तो हमने ये, ये बात कर ली खानाबदोश के बारे में। और खानाबदोश क्या होते हैं, जो एक जगह से दूसरी जगह पर घूमते रहते हैं। और जो जनजातीय समूह होता है दोस्तों, वो क्या करता है, संयुक्त रूप से, मतलब एक, एक सामूहिक रूप से क्या करता है, भूमि और चारागाहों पर क्या करता है, नियंत्रण रखते हैं। किस पर नियंत्रण रखते हैं, जनजातीय समूह क्या करता है, संयुक्त रूप से भूमि और चारागाहों पर क्या करता है, नियंत्रण रखते थे। क्यों करते थे, वो वहाँ पर क्या करते थे, अपने खुद के नियमों के आधार पर क्या करते थे, परिवारों के बीच इनका बंटवारा कर देते। क्या करते, उनके खुद के नियम बनाए होते थे। वो क्या करते थे, जो, जो अलग-अलग परिवार होते थे, मतलब एक ही वर्ग के जो उनका जनजाति होती थी उसके जो अलग-अलग परिवार होते थे उनके बीच में क्या कर देते थे, जो भूमि थी, भूमि और जो चारागाह होती थी इनका क्या कर देते थे, बंटवारा कर दिया करते थे। ठीक है ना दोस्तों, हाँ, तो इन, तो उसी के आधार पर ये क्या होता था, इन सभी परिवारों का जीविकोपार्जन की हो, हो जाता था, ठीक है दोस्तों। और बात करेंगे जो उपमहाद्वीप के विभिन्न हिस्सों, विभिन्न भाग हुआ करते थे जो विभाजित थे उस समय, तो वहाँ पर क्या आती है, कई प्रकार की मैंने बताया था जो जनजातियाँ वहाँ पर क्या थी, वहीं पे उन उनका क्या होता था, वो फली फूली वहीं पर होती थी, ठीक है दोस्तों। और ये क्या होती थी सामान्यतः ये जनजातियाँ जैसे जंगली क्षेत्र हो गए थे, अगर हम मरुस्थलीय क्षेत्र में आते हैं जो पहाड़ हो गए या रेगिस्तानी क्षेत्र हो गए, तो इन इन जैसे स्थानों पर क्या होती थी, वो निवास किया करती थी, ठीक है दोस्तों। जैसे बात करते हैं जंगलों में करती थी तो उनके पास वनस्पति के आधार बहुत ज़्यादा हुआ करते थे, पानी के रिसोर्सेज भी हो सकते हैं बहुत ज़्यादा होते थे, तो उनका जो विकास था या उनका जो कल्चर हुआ हो सकता है तो उस क्षेत्र के आधार पर, उस पर्यावरणीय स्थिति के आधार पर उनका या उस परिस्थितिकी तंत्र के आधार पर उनका हो सकता है विकास होता हो, ठीक है। वो पहाड़ी क्षेत्र में थी तो हो सकता है उनकी वेशभूषा, उनका जो हम मान सकते हैं अक्षांश या देशांतरीय विस्तार था, या उनका जो भी आ, उनकी जो भी भाषा हो सकती है उस आधार पर हो सकती होगी, उन उसका जो खान पान का स्तर है वो भी उसी आधार पर होगा, ठीक है। अगर वो रेगिस्तानी इलाके में आएंगे तो उनका जो खान पान का स्तर है, वेशभूषा है, उनकी भाषा है, वो उसी आधार पर, उनका जो बॉडी टोन हो सकता है वो भी उसी आधार पर हो सकता है, ठीक है दोस्तों। लेकिन कभी-कभी क्या होता था दोस्तों, जो जाति विभाजन हुआ करता था, जाति विभाजन पर जो आधारित अधिक शक्तिशाली जो समाजों के साथ उनका टकराव होता था, ठीक है, तो कई मायनों में क्या हुआ करता था, इन जनजातियों ने अपनी आज़ादी को वहाँ पर बरकरार रख दिया रखा था और अपनी संस्कृति को बचाए रखा था। किस आधार पर? अपनी जाति विभाजन पर आधार पे, ठीक है ना। तो उनका किसी भी प्रकार जनजाति से हम मान सकते हैं टकराव, मतलब किसी भी प्रकार का कोई छोटा मोटा युद्ध हुआ करता था, ठीक है ना, तो वो क्या करते थे, वो उनकी अधीनता वहाँ पर स्वीकार नहीं करते थे, अपना खुद का जो उनका प्रभुत्व हुआ करता था वो वहाँ पर क्या करते, बनाए रखा करते थे, ठीक है दोस्तों। फिर हम बात करेंगे, अभी मैंने वर्ड यूज किया था दोस्तों, क्या वर्ड यूज किया था, जाति आधारित। क्या आता है, एक आता है आपके जाति आधारित, एक क्या आ जाता है यहाँ पर जनजातीय समाज। क्या आता है, जनजातीय समाज आ जाता है। ये दोनों क्या थे, अपने अपने जो अलग अलग प्रकार के जो इनकी किस्मों की ज़रूरतों के लिए इन्होंने क्या किया था, ये एक दूसरों पर निर्भर रहने रहे थे उस समय, एक दूसरे पर निर्भर रहा करते थे, ठीक है दोस्तों। और जब हम बात करते हैं यहाँ पर जो उनके बीच में जो टकराव हुए थे, तो उन्होंने क्या किया था, निर्भरता के साथ अपने संबंधों को समाज में धीरे धीरे बदलने का काम किया था। काम भी जैसे अपने जो भी नियम थे धीरे धीरे ये क्या करते हैं कि अपने समाज के नियम धीरे धीरे बदलने लगे थे, ठीक है दोस्तों। अब यहाँ पर आते हैं कि ये जनजातीय लोग कौन हुआ करते थे। क्या थे दोस्तों, ये जो जनजातीय लोग थे ये कौन हुआ करते थे, तो हम यहाँ पर इनकी बात करेंगे, ठीक है ना। क्या थे कि ये जो जनजातीय लोग थे ये कौन हुआ करते थे, ठीक है दोस्तों। <clears throat> तो सबसे पहले हम देखते हैं जनजातीय लोगों के बारे में। तो ये जनजातीय लोग आते हैं दोस्तों यहाँ पर आपके। अब बात करेंगे ये जनजातीय लोग कौन थे। अगर हम हमारे इस उपमहाद्वीप की बात करते हैं तो उस समय जो समकालीन उस समय के इतिहासकार आते हैं उन्होंने कुछ बताते हैं, या कुछ मुसाफिर आए थे उस समय। क्या आए थे दोस्तों? कुछ मुसाफिरों ने जनजातियों के बारे में बहुत कम जानकारी दी थी हमारे। क्यों? क्योंकि हम देखते हैं कि जो इतिहासकार आते हैं वो मुख्यतः राजाओं के या राजवंशों के बारे में बताते हैं अपने अपने समकालीन। ठीक है दोस्तों, और कुछ अपवादों को अगर हम यहाँ पर छोड़ देते हैं तो जनजातीय लोग भी लिखित दस्तावेज वहाँ पर नहीं रखा करते थे। लेकिन लेकिन हम वहाँ पर कुछ समृद्ध क्षेत्र देखते हैं या देखते हैं तो उनके उन्होंने क्या किया था, अपने रीति रिवाजों या जो वाचिक बोल सकते हैं, मतलब वाचिक मतलब जो मौखिक परंपराओं का वे क्या करते थे, संरक्षण किया करते थे। तो हम यहाँ पर एक इनका सोर्स क्या मान सकते हैं कि समृद्ध क्षेत्रों में, समृद्ध क्षेत्रों में उनके रीति रिवाजों, एक तो रीति रिवाजों के माध्यम से मान सकते हैं, एक मान सकते हैं क्या मौखिक, या इसे क्या बोल सकते हैं वाचिक, ठीक है ना, मौखिक या वाचिक क्या करते थे ये परंपराओं का संरक्षण किया करते थे। इसका रीति रीति रिवाजों और वाचिक या मौखिक परंपराओं का संरक्षण करते थे। ये परंपराएं क्या होती थी, हर नई पीढ़ी को विरासत में मिलती थी। आप समझ यहाँ पे समझ सकते हैं कि जो आती थी, मतलब जो दादा थे उन्होंने अपने अपने बेटे को दी, मतलब पिता को दी, पिता ने अपने पुत्र को दी। तो ये क्या थी, अलग अलग पीढ़ी के अनुसार अपने वंशजों को मिलती रहती थी विरासत के रूप में। जो आज के इतिहासकार है वो जनजातियों का इतिहास लिखने के लिए क्या करते हैं, इन्हीं जो मौखिक परंपराएं थी, मतलब ये क्या थी, कथाकथित कहानियां भी हो सकती थी, उन्हीं परंपराओं का क्या वाचिक जो परंपरा या मौखिक परंपराएं थी उन्हीं का ये क्या किया करते थे, वहाँ पर इस्तेमाल किया करते थे। ठीक है दोस्तों, और जो जनजातीय लोगों के बारे में हम बात करते हैं तो भारत के लगभग ये हर क्षेत्र में पाए जाते थे। जैसे राजस्थान में अलग प्रकार की जनजाति होगी दोस्तों, हरियाणा में अलग प्रकार की है, साउथ में जाते हैं तो अलग प्रकार की है। तो किसी भी जो जनजाति का इलाका और प्रभाव था वो समय के साथ साथ क्या दोस्तों बदलता बदल बदलता रहा था उस समय। ठीक है दोस्तों, लेकिन वहाँ पर क्या थी दोस्तों, कुछ जो शक्तिशाली क्या बात करते हैं, जो कुछ शक्तिशाली जनजातियों का क्या था, कुछ शक्तिशाली जो जनजातियाँ थी उनका क्या था दोस्तों, एक जो बड़ा क्षेत्र होता, क्या था, जो बड़ा क्षेत्र था या बड़ा इलाका था, उस पर क्या था, इनका नियंत्रण था। ठीक है ना दोस्तों, उस पर क्या था, इनका बड़े क्षेत्र पर इनका नियंत्रण हुआ करता था। ठीक है ना दोस्तों, जैसे मैंने अभी अभी आपको मैंने यहाँ पर बात की थी, किसकी बात की थी दोस्तों, पंजाब की बात की थी। ठीक है दोस्तों, तो हम बात करेंगे जनजातियों में, तो जो पंजाब आता है, तो पंजाब में क्या आती है दोस्तों, एक आपकी जनजाति आती है। कौन सी जनजाति आएगी दोस्तों, खोखर जनजाति आएगी। ठीक है ना, मैंने बताया अलग अलग इलाकों की बात की थी। तो पंजाब में कौन सी जनजाति आपके दोस्तों, खोखर जनजाति आती है। ठीक है ना, तो इसका जो प्रभाव रहा था खोखर जनजाति का दोस्तों, ये कब रहा था दोस्तों, ये आता है आपके आपके तेरहवीं व तेरहवीं और जो चौदहवीं शताब्दी आती है, ठीक है ना, इस सदी के दौरान या शताब्दी के दौरान क्या था, इनका बहुत ही प्रभाव रहा था। ठीक है ना दोस्तों, ठीक है, कौन सी, तेरहवीं और चौदहवीं सदी के दौरान, ठीक है ना, तेरहवीं और चौदहवीं सदी के दौरान क्या रहता है, इनका बहुत ही अधिक प्रभाव रहता है यहाँ पर। ठीक है दोस्तों, बाद में ये जो खोखर जनजाति है, ये गखड़ लोग यहाँ पर जा, यहाँ पर क्या बाद में क्या आ गए थे, खोखर के बाद में यहाँ पर आपके गखड़ लोग, जो गखड़ लोग थे वो क्या थे यहाँ पर, ज़्यादा महत्वपूर्ण बन गए थे, ज़्यादा महत्वपूर्ण बन गए थे। ठीक है ना दोस्तों, और उनके मुखिया कौन हुआ करते थे, इनके गखड़ जनजाति के दोस्तों, गखड़ जो जनजाति थी इनके मुखिया, अब बात करेंगे ये महत्वपूर्ण हो गए थे, तो इनके मुखिया कौन आए थे यहाँ पर, इनके मुखिया कौन आते हैं दोस्तों, इनके मुखिया आते हैं कमाल खान गखड़। कौन आते हैं, जो कमाल खान गखड़ थे दोस्तों, वो आपके बादशाह, उस समय मुगल सल्तनत के जो बादशाह हुआ करते थे, कौन थे उस समय मुगल सल्तनत के बादशाह दोस्तों, आपके बादशाह अकबर। बादशाह अकबर के क्या थे दोस्तों, ये मनसबदार हुआ करते थे।
ठीक है ना। बादशाह अकबर, अकबर के क्या थे ये, बादशाह अकबर ने इनका अपना क्या बनाया था, मनसबदार बनाया था। और मुल्तान और सिंध में क्या था, मुगलों द्वारा, मुगलों द्वारा अधीन कर लिए जाने से पहले क्या था यहाँ पे कि बादशाह अकबर के तो ये क्या थे, मनसबदार हुआ करते थे, ठीक है दोस्तों। और और क्या बताया था कि मुल्तान और सिंध में मुगलों द्वारा, हाँ मुल्तान और सिंध में मुगलों द्वारा अधीन कर लिए जाने पर, ठीक है ना, हाँ <clears throat> अधीन कर लिए जाने पर लंगाह और अर्गुन क्या आता है दोस्तों, कर, कर लिए जाने से पहले, कर लिए जाने से पहले लंगाह और अर्गुन दो क्षेत्र आते हैं। कौन कौन से दोस्तों, कि मुगलों द्वारा अधीन कर लिए जाने से पहले लंगाह और अर्गुन जो क्षेत्र थे, ठीक है ना, लंगाह और जो अर्गुन लोगों का क्षेत्र, इस क्षेत्र में क्या होता है, इन लोगों का प्रभुत्व क्या था, बहुत अधिक हो गया था। कौन से क्षेत्र में, इस क्षेत्र में, किस किसका, लंगाह और अर्गुन लोगों का प्रभुत्व बहुत अधिक हो गया था। अगर हम बात करते हैं उत्तर पश्चिम की बात करते हैं, किसकी बात करते हैं दोस्तों, जैसे ही जो उत्तर पश्चिम वाला जो पार्ट आता है, ठीक है ना, ठीक है ना, हम बात करेंगे यहाँ पर, ठीक है ना, उत्तर और पश्चिम की बात करेंगे तो उत्तर और पश्चिम में एक और क्या था, विशाल एवं शक्तिशाली जनजाति कौन सी थी यहाँ पर, उत्तर और पश्चिम में विशाल जो जनजाति हुआ करती थी कौन सी, बलोच जनजाति। यह क्या थी दोस्तों, बहुत ही शक्तिशाली जनजाति थी, बलोच जनजाति आती है। यह क्या थी, बहुत ही विशाल और एक शक्तिशाली जनजाति थी आपके उत्तर और पश्चिमी भाग में। ये लोग क्या करते थे, अलग-अलग मुखियों वाले कई छोटे-छोटे कुलों में बंटे हुए थे। क्या थे, जो बलोच जनजाति थी, अलग-अलग क्या थे, कुल में बटे हुए थे, छोटे-छोटे परिवारों के, ठीक है ना, ठीक है ना, किसमें बटे हुए थे, मुखियों वाले अलग-अलग कई छोटे-छोटे कुलों में बटे हुए थे, ठीक है ना। मतलब क्या होता है कुल का दोस्तों, परिवार या घरों के एक ऐसे समूह को कुल कहते हैं जो एक ही पूर्वज की संतान का दावा करते हैं। किसको कहा जाता है कुल का मतलब क्या होता है दोस्तों, एक बार वापस कर देता हूँ। कुल क्या होते हैं, एक ही परिवार के या एक ही घर के एक ऐसे समूह को कुल कहते हैं जो एक ही पूर्वज की संतानें होती हैं। क्या होती हैं, कुल का शाब्दिक अर्थ क्या होता है दोस्तों? एक ही परिवार की जो एक ऐसे समूह में अलग अलग समूह में बटे होते हैं जो एक ही पूर्वज की संतानें होती हैं या उनकी संतानें होने का क्या करती हैं, दावा करती है, वो क्या होते हैं, कुल होते हैं। और जनजातीय संगठन में क्या होता है, मोस्टली आपके नातेदारी या कुल संबंधी निष्ठा पर ही क्या होते हैं, आपके आधारित होते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये क्या कहलाते हैं, कुल कहलाते हैं। और हम बात करेंगे उसके बाद में जो पश्चिमी हिमालय में, पश्चिमी हिमालय में क्या हुआ करता था दोस्तों, आपकी एक जनजाति आती है। कौन सी जनजाति आती है पश्चिमी हिमालय में? आपकी गडरी जनजाति आते हैं, जिनको गडरियों की जनजाति कहा जाता है। क्या? गड्डी। कौन सी जनजाति आएगी यहाँ पर? गड्डी। पश्चिमी हिमालय में गड्डी, या उनको क्या कहेंगे आपके गडरियों की जनजाति कहते हैं। ठीक है ना। पश्चिमी हिमालय में गड्डी या गडरियों की जनजाति रहती थी। उपमहाद्वीप के सुदूर उत्तरी उपमहाद्वीप के जो उत्तरी और जो पूर्वी भाग आ जाता है, कौन सा दोस्तों? जो उत्तरी और जो पूर्वी भाग आ जाता है आपके, तो उस उत, ठीक है ना, ये पूर्वी भाग हो गया और ये आपका उत्तरी भाग हो गया। ठीक है ना दोस्तों, ये क्या हो गया, ये उत्तरी और ये पूर्वी भाग हो गया। तो उस भाग पर भी क्या थी दोस्तों आपके, ठीक है ना, जो उत्तरी और पूर्वी भाग आता है वहाँ पर क्या थी, जैसे नागा जनजाति, अहोम जनजाति या और भी कहीं दूसरी जो जनजातियों का पूरी तरह वहाँ पर क्या था, इन्हीं का वहाँ पर क्या आता है दोस्तों आपके प्रभुत्व था। ठीक है ना, इन्हीं जनजातियों का क्या था उस बात पर आपके प्रभुत्व था। और वर्तमान में अगर जो जैसे हम बात करते हैं पिछले कुछ समय की, तो मौजूदा जो वर्तमान के हमारे जो बिहार और झारखंड क्षेत्र हैं, कौन से दोस्तों, मौजूदा बिहार और जो झारखंड क्षेत्र थे कि उनके जो कुछ इलाके आते हैं वहाँ पर क्या था आपके बारहवीं सदी तक क्या था कि जो चेर सर, सरदार शाहियों का क्या था उदय हो चुका था कि इनके बिहार और झारखंड में बारहवीं शताब्दी तक या सदी तक बोल सकते हैं, बारहवीं शताब्दी या सदी तक चेर किसका दोस्तों? चेर सरदार शाहियों का क्या हो चुका था, वहां पर उदय हो चुका था। ठीक है दोस्तों, अब अगर हम बात करेंगे वहां पर बादशाह अकबर के प्रसिद्ध सेनापति कौन आते हैं दोस्तों? बादशाह अकबर के सबसे प्रसिद्ध सेनापति कौन आएंगे दोस्तों? वहां पर बादशाह अकबर, अकबर के प्रसिद्ध सेनापति की बात करते हैं तो आते हैं राजा मानसिंह। कौन से ईयर की बात करेंगे दोस्तों हम हमारे यहाँ पे कि जो राजा मानसिंह होते हैं ये क्या करेंगे आपके पंद्रह सौ इक्यानवे ईस्वी में, कब दोस्तों? पंद्रह सौ इक्यानवे ईस्वी में, ईस्वी में क्या करेंगे, जो चेर लोग, जो चेर साम्राज्य के जो कुछ सैनिक या सरदार हुआ करते हैं उन पर ये क्या करते हैं, पंद्रह सौ इक्यानवे में हमला कर देते हैं। और उस हमले में क्या करते हैं, आपके राजा मानसिंह विजय हो जाते हैं और ये चेर क्या हो जाते हैं वहाँ पर परास्त हो जाते हैं। ठीक है ना दोस्तों। और वहाँ से ये क्या करते हैं, उन्हें लूट कर अच्छा खासा वहाँ से माल इकट्ठा कर लिया था कि इन्होंने, राजा मान सिंह ने किसको, चेरों को परास्त करके पंद्रह सौ इक्यानवे ईस्वी में वहाँ से लूट कर अच्छा खासा माल वहाँ से इकट्ठा कर लेते हैं। लेकिन वे पूरी तरह उनको अधीन नहीं बना पाते हैं। किसको? राजा मान सिंह चेरों को पूरी तरह वहाँ पर क्या नहीं कर पाते हैं, अधीन नहीं कर पाए थे। ठीक है दोस्तों, तो ये मान सिंह कौन आते हैं दोस्तों? ये भी क्या होते हैं, पाँच हज़ार और सात हज़ार के मनसबदारी होते हैं उस समय बादशाह अकबर के समय। ठीक है दोस्तों, और ये, ये काफ़ी सारे युद्ध, युद्ध करते हैं, काफ़ी सारे अभियान चलाते हैं और सारे अभियानों में क्या करते हैं, विजय हासिल करते हैं। ठीक है ना दोस्तों, ठीक है। और फिर और ये राजा मानसिंह कहाँ से आते हैं? आपके आमेर के वंशज से आते हैं, आमेर के राजा होते हैं। ठीक है दोस्तों, <clears throat> फिर बात करेंगे उसके बाद से पंद्रह सौ इक्यानवे के बाद में आते हैं तो यहाँ पर एक घटना आती है उसके बाद में, ठीक है ना, फिर एक घटना आएगी कौन सी, औरंगजेब के समय भी। ठीक है ना, तो औरंगजेब के समय क्या हुआ था कि मुगल सेनाओं ने चेर लोगों के कई किलों पर कब्जा कर लिया था। क्या करते हैं औरंगजेब के समय में क्या आती है कि औरंगजेब की सेना क्या करती है कि औरंगजेब की सेना ने जो चेर सरदार होते हैं उनके किलों पर क्या कर लिया था, कब्जा कर लेते हैं। कौन कर लेते हैं? मुगल, मुगल जो सेना होती है। और इस जनजाति को क्या कर लेते हैं, और औरंगजेब क्या कर लेती है, इस जनजाति को अपने अधीन कर लेती है। किसको? चेर को। ठीक है ना, किसको कर लेती है? चेर को क्या कर लेती है, अपने अधीन कर लेती है। ठीक है दोस्तों, और इस क्षेत्र में रहने वाली जो भी दूसरी महत्वपूर्ण जनजाति हुआ करती थी, ठीक है ना, कौन सी जनजाति हुआ करती थी उस समय दोस्तों? जैसे इस क्षेत्र में रहने वाली एक तो आती है आपके संताल, व मुंडा। कौन कौन सी जनजाति है दोस्तों? एक तो संताल आती है, एक मुंडा जनजाति है आती है, ठीक है, उनको भी कर लिया था। और यदि और क्या होता है, ये उड़ीसा और बंगाल में भी रहते थे। जो संताल व मुंडा थी ये कहाँ पे थे आपके? इसके अलावा उड़ीसा व बंगाल में भी, मतलब जो बिहार वाला झारखंड वाला क्षेत्र आता है उसके अलावा और ये कहाँ पर भी रहा करते थे? संताल और मुंडा उड़ीसा और बंगाल में भी रहा करते थे। ठीक है दोस्तों, इसके बाद हम बात करेंगे यहाँ पर जनजातियों के लिए। तो यहाँ पर हम जनजातियों की यहाँ पर बात करते हैं दोस्तों, तो हम बात कर सकते हैं यहाँ पर <clears throat> कर्नाटक में कौन सी जनजाति रहा करती थी और महाराष्ट्र में भी कौन सी जनजाति रहा करती थी। अगर आपको पता हो दोस्तों तो आप कमेंट बॉक्स में इसका मेरे को जवाब दे सकते हैं। ठीक है ना दोस्तों, तो कर्नाटक और महाराष्ट्र में कौन सी पहाड़ियों में कौन सी जनजातियां रहा करती थी? तो कर्नाटक और महाराष्ट्र की जो पहाड़ियाँ थी कौन सी? कोली और बेराद तथा कई दूसरे जनजातियों के निवास स्थान थे। क्या थे? कोली और बेराद। कि उनकी जो पहाड़ियाँ थी वहाँ पर कौन कौन सी थी दोस्तों? कर्नाटक की पहाड़ियाँ में कोली, महाराष्ट्र में दोस्तों कौन सी? बैराद। ठीक है ना, तो इन यहाँ पर इसके अलावा और क्या थी कि दूसरी जनजातियों के निवास स्थान भी, भी थे। जो कोली लोग थे कि गुजरात के कई इलाकों में भी रहते थे। क्या थे दोस्तों? जो कोली थे वो क्या थे आपके? गुजरात के भी, गुजरात के भी कई इलाकों में रहा करते थे। ठीक है ना दोस्तों, कोली लोग क्या थे? गुजरात के भी कई स्थानों पर रहा करते थे। और कुछ और कुछ क्या थे कि दक्षिण में कोरागा, वेतर, मारवाड़ और दूसरी जनजातियों की विशाल आबादी थी। ठीक है ना, तो कौन से ले सकते हैं? जैसे हम दक्षिण, हमारे उपमहाद्वीप में दक्षिणी, दक्षिणी भाग की बात करते हैं। किसकी? दक्षिणी भाग की बात करेंगे हमारे उपमहाद्वीप की। तो दक्षिणी भाग की बात करते हैं तो वहाँ पर कौन कौन सी थे देश दोस्तों, कौन कौन सी जनजातियाँ थी? जैसे वेतर, एक आ जाती है मारवाड़, ठीक है ना, और कौन सी आ जाती है? कोरागा। ठीक है ना, तो ये जो जनजातियाँ थी इनकी भी क्या थी वहाँ पर विशाल आबादी हुआ करती थी। ठीक है ना, कहाँ पे? दक्षिणी भाग की बात करते हैं तो वहाँ पर इनकी विशाल आबादी हुआ करती थी। ठीक है दोस्तों, अब अगर हम पश्चिमी और मध्य भारत की बात करते हैं, किसकी बात करते हैं दोस्तों? यहाँ पर हम पश्चिमी और मध्य भारत की बात करेंगे। यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों जो बोल रहा हूँ अभी मैं, पश्चिमी और मध्य भारत की।
पश्चिमी और मध्य भारत में क्या आती है, एक, एक जनजाति थी जो बहुत महत्वपूर्ण जनजाति आती है। कौन सी दोस्तों? यहाँ पर वो बड़ी संख्या में पाई जाती थी। कौन सी जनजाति दोस्तों? जो बड़े समुदाय में थी और बहुत ही अच्छे एक सैनिक हुआ करते थे, योद्धा हुआ करते थे, जो भीलों की बड़ी जनजाति पश्चिमी और मध्य भारत में फैली हुई थी। ठीक है दोस्तों, और सोलहवीं सदी का अंत आते आते क्या होता है, सोलहवीं सदी का यहाँ पर अंत आते आते उस समय क्या होता है कि यहाँ पर कई जगह ये बसे हुए थे जो क्या करते थे, खेती और यहाँ तक कि जमींदार भी बन चुके थे। क्या बन चुके थे दोस्तों? ये खेती हर मतलब कि कृषक और जमींदार भी बन चुके थे ये लोग। ठीक है ना दोस्तों। फिर बात करेंगे यहाँ पर हम कि उस समय जो भील थे, भीलों के कई कुल क्या हुआ करते थे। स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि वो शिकारी और संग्राहक के रूप में कार्य किया, वो अपना जीविकोपार्जन किया करते थे। एक बहुत ही बड़ी जनजाति और प्राचीन जनजाति आती है आपकी भील जनजाति दोस्तों। ठीक है, जो राजस्थान में भी इनका एक बड़ा समुदाय समुदाय हुआ करता था। हम बात करेंगे दोस्तों जो आपका मौजूद मौजूदा कौन सा दोस्तों, मध्य प्रदेश आता है। ठीक है ना, ठीक है ना, मौजूदा जो छत्तीसगढ़ पड़ता है, कौन सा दोस्तों, मौजूदा छत्तीसगढ़ पड़ता है। ठीक है, आपका क्या आता है, महाराष्ट्र आता है, और क्या आता है, एपी मतलब आंध्र प्रदेश। ठीक है ना, इन जगहों पर क्या थी एक और बड़ी, ये इन जगहों पर भी क्या थी, एक और जनजाति आती है जो बड़ी मात्रा में फैली थी। कौन कौन सी दोस्तों? पश्चिमी और मध्य भारत की बात कर रहे थे तो पश्चिमी भारत में हमने भील जनजाति के बारे में देखा था। अब पश्चिमी और मध्य भारत का जो एक संयुक्त भाग आता है, कौन सा, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, यहाँ पर भी एक जनजाति आती है। कौन सी जनजाति आती है दोस्तों? कौन सी? गोंड जनजाति आती है, जो भी क्या थी, बड़ी बड़ी मात्रा में यहाँ पर निवास किया करती थी। ठीक है ना, कौन सी जनजाति आती है? गोंड जनजाति आती है, जो बड़ी तादाद में यहाँ पर क्या थी, फैली हुई थी। ठीक है दोस्तों, फिर मैंने आपको बताया था, हाँ, और भी, हाँ <clears throat> ठीक है, और भील क्या थी, इनका जो हम देखेंगे आगे, इनका जो निशान होता है प्रतीक चिन्ह, वो क्या होता है, तीर कमान इनका प्रतीक चिन्ह होता है भीलों का। ठीक है ना दोस्तों, तो ये क्या करते थे, भील क्या थे, बड़े अच्छे शिकारी हुआ करते थे, हमने अभी देखा था। ठीक है ना, बड़े अच्छे क्या थे, शिकारी हुआ करते थे। तो ये क्या करते थे, रात में भी शिकार करने में सक्षम थे। मतलब इनकी क्या थी कि अंधेरे में भी शिकार करने में निपुण हुआ करते थे। तो ये हिरन का शिकार किया करते थे। किसका? रात में हिरन का शिकार किया करते थे। ठीक है दोस्तों, फिर हम बात करेंगे इसके बाद में कि <clears throat> जैसे मैंने आपको कुल के बारे में मैंने यहाँ पे आपको बता दिया।
अब हम बात करेंगे यहाँ पर खानाबदोश और घुमंतु लोगों के बारे में। किसके बारे में बात करेंगे हम यहाँ पर दोस्तों? खानाबदोश और घुमंतु लोगों के जीवन के बारे में हम यहाँ पर चर्चा करेंगे। अब आते हैं खानाबदोश। मैंने क्या बताया था, जो एक स्थान से दूसरे स्थान पर अपने जीवन का निर्वाह करने के लिए घूमते हैं वो खानाबदोश आते हैं या घुमंतु होते हैं, जो क्या करते हैं, चरवाहों या जानवरों के साथ दूर दूर तक घुमा करते हैं। ठीक है ना दोस्तों। अब वो चरवाहों जानवरों के साथ करते हैं तो इनका जीवन क्या होता है दोस्तों, इनका जीवन क्या करें, करेंगे कि पशुपालन के जो उत्पाद होंगे उन पर निर्भर करेगा। किस पे? पशुपालनों के उत्पाद पर। तो ये पशुपालनों के उत्पाद पर हम क्या ले सकते हैं, इनका जो जीवन है, जो दूध के उत्पाद हो गए दोस्तों, दुग्ध, ठीक है ना, और अन्य जो, अन्य जो पशुपालन के उत्पाद होते हैं, अन्य पशुपालन उत्पाद होते हैं, उन पर इनका जीवन क्या था आपके निर्भर, निर्भर था। ये क्या थे दोस्तों, ये खेतीहर, वे क्या करते थे, खेतीहर और गृहस्थों से क्या करते थे, गृहस्थों से अनाज, गृहस्थों से अनाज, कपड़ा व बर्तन क्या करते थे ये लोग, खेतीहर, खेत, खेतीहर गृहस्थों से अनाज, कपड़े, बर्तन आदि चीज़ों के लिए, बर्तन आदि चीज़ों के लिए क्या करते थे दोस्तों, बर्तन आदि, बर्तन आदि वस्तुओं के लिए, बर्तन आदि वस्तुओं के लिए, वस्तुओं के लिए ऊन, घी इत्यादि का विनय भी कर, विनिमय भी करते थे। किसका? वस्तुओं के लिए ऊन, घी आदि वस्तुओं का विनिमय भी करते थे। तो इन सभी जो वस्तुएं थी इन्हीं के माध्यम से ये क्या किया करते थे, अपना विनिमय किया करते थे। और कुछ खानाबदोश क्या किया करते थे कि जानवरों पर सामान की ढुलाई किया का काम भी करते थे। एक जगह से दूसरी जगह पर जगह पर क्या करते थे कि सामान का जो खरीद फरोख्त, खरीद या बिक्री हुआ करती थी वो उसका काम किया करते थे। ठीक है दोस्तों। और उस समय में क्या आते हैं दोस्तों, जैसे खानाबदोश के साथ साथ क्या आता है उस समय में आपके कुछ कुछ क्या आ जाते हैं उस समय आपके, उनके साथ साथ एक बंजारा लोग भी बहुत महत्वपूर्ण व्यापारी हुआ करते थे। कौन से आपके एक, एक वर्ग आता है, कौन सा? बंजारा जो वर्ग था वह भी क्या था आपके महत्वपूर्ण व्यापारी हुआ करते थे। वह भी क्या करते थे, एक स्थान से दूसरे स्थान पर कुछ एक निश्चित समय के लिए या अनिश्चित समय के लिए अपना डेरा डाल लिया करते थे, ठीक है ना। क्या करते थे, अपना डेरा डाल लिया या अपना क्या बोल सकते हैं, अपना कारवा डाल लिया करते थे, ठीक है ना। उस कारवा को क्या कहा जाता है, ये भी कभी भी एग्जाम में पूछा जाता है। तो जो उनका कारवा था वो क्या कहलाता था, क्या टांडा या टांडा कहा जाता था। क्या कहा जाता था उसे? टांडा कहा जाता था, वह टांडा कहलाता था। और हम बात करेंगे, जब हमने, आ, हमने पढ़ा था दिल्ली के सुल्तान के बारे में तीसरे चैप्टर में हमारे, तो वहाँ पर एक आता है सुल्तान, किसके बारे में पढ़ा था? खिलजी वंश के बारे में पढ़ा था हमने। किस, कौन से? सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी के बारे में हमने जब पढ़ा था, तो सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी क्या बताते हैं कि सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी बंजारों का ही इस्तेमाल नगर के बाजारों तक अनाज की ढुलाई के लिए क्या करते थे। क्या करते थे कि वो बंजारों के ही माध्यम से, किसके माध्यम से दोस्तों? बंजारों के ही माध्यम से अनाज की ढुलाई किया करते थे। और बादशाह जहांगीर ने भी दोस्तों अपने, अपने जो इतिहासकारों से बताया, उनके इतिहासकारों से जानकारी मिलती है कि लिखा है कि, कि बंजारे विभिन्न इलाकों से अपने बैलों पर, अपने बैलों पर जो यह जानवर हुआ करते थे कि अनाज ले जाकर शहरों में बेचा करते थे। और उस समय क्या था दोस्तों, जो सैन्य अभियानों के दौरान भी क्या हुआ करता था कि मुगल सेना ने खाद्यान्नों की ढुलाई का काम किया करती थी। और किसी भी विशाल सेना के लिए क्या थे दोस्तों, एक लाख बैल। कितने? किसी भी विशाल सेना के लिए एक लाख बैल क्या करते थे, अनाज ढोया, ढोया करते थे, ठीक है ना दोस्तों। एक लाख बैल क्या करते थे, अनाज ढोया करते थे। एक जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आता है, एक वर्ड आता है, जैसे मैंने आपको बताया था क्या, खानाबदोश या भ्रमणशील समूह आते हैं। खानाबदोश क्या थे, घुमंतु लोग होते थे, जो उनमें कई लोग कई क्या करते थे, पशुचारी होते थे, और वे अपनी रेवड़ और पशुओं के साथ क्या करते थे, एक स्थान से दूसरे स्थान जो चारागाह हुआ था वहाँ पर घुमा करते थे। इसी तरह क्या आते, जैसे फेरी वाले आपने वर्ड सुना होगा, ठीक है ना, वो क्या करते थे, या नर्तक या गायक या अन्य जो नाटक के माध्यम से क्या करते थे, भ्रमणशील समूह अपना काम धंधा चलाया करते थे, ठीक है दोस्तों। फिर और, और उसके बाद में क्या आता है कि अक्सर ऐसे लोग क्या करते थे, लोट-पोट किया करते थे अलग-अलग जगह पर। उन्होंने पिछले साल अलग जगह का दौरा करते थे या इस साल अलग जगह का दौरा किया करते थे। और एक वर्ड मैंने आपको बताया था बंजारा, ठीक है, तो ये क्या था कि जो सत्रहवीं सदी के आरंभ में क्या थे, भारत आने वाले एक अंग्रेज व्यापारी, एक अंग्रेज व्यापारी पीटर मंडी ने बंजारों का वर्णन किया था। किसने किया था?
जैसे हमने आपके यहाँ पे क्या बताया, बंजारा वर्ड जो बताया है, ठीक है ना, कौन सा वर्ड, बंजारा। इसका क्या आता है आपका सत्तरवीं शताब्दी में एक कौन आता है, अंग्रेज व्यापारी आता है, कौन, पीटर मंडी, ठीक है ना। ये पीटर मंडी क्या करता है, यहाँ पर एक ये बंजारों का वर्णन करता है। ये क्या बताता है, किसने एक स्टोरी के रूप में वर्णन किया था कि सुबह हमारी मुलाकात एक बंजारों के टांडे से हुई थी। टांडा मतलब क्या होता है, उनके एक वर्ग या एक समूह से हुई थी, ठीक है ना। वर्ग समूह क्या होता है कि उनका जो का, कारवा था वो, वो उसके एक कारवे से हुई थी, जिसमें क्या थी, जिसमें चौदह हजार बैल थे। बैल क्यों थे, ये क्या करते थे कि सामान को एक हजार एक स्थान से दूसरे स्थान पर ढोया करते थे, जिसमें या अनाज को ढोया करते थे, जैसे अलाउद्दीन खिलजी और जहांगीर के समय में बताया गया है, ठीक है ना। पर सेना के लिए एक लाख बैल हुआ करते थे। तो सारे पशु क्या थे, गेहूँ और चावल जैसे अनाज से लदे हुए थे। ये बंजारे लोग अपनी पूरी घर गृहस्थी, मतलब अपने पति, पत, पति के पत्नी, जो पति था वो पत्नी के साथ, अपने बच्चों के साथ, माता पिता को अपने साथ लेकर चला करते थे। और ये जो टांडा हुआ करता था, कई, इसमें कई परिवार एक साथ हुआ करते थे। उनका जो जीवन जीने का तरीका था, जीवन उनका जीने का जो तरीका था वो भारवाहकों से मिलता जुलता हुआ करता था, जो लगातार एक जगह से दूसरे स्थान पर चला करते थे। लेकिन ये ज़्यादातर क्या हुआ करते थे, सौदागर हुआ करते थे। यही क्या करते थे, सौदागर कैसे हुआ करते, ये जो कुछ अनाज अपना था तो उसका क्या करते थे, खरीद फरोख्त किया करते थे। क्या क्या करते थे, उसकी खरीद मतलब बिक, उसकी खरीद और बिक्री किया करते थे, ठीक है दोस्तों। जो अनाज होता था वो सस्ता उपलब्ध हुआ करता था, वहाँ से जो ये खरीदते थे और उस जगह ले जाते थे जहाँ वे उसको महंगा बेच सकते थे, मतलब सस्ती जगह से उसको खरीदते थे और महंगी जगह उसको जाकर बेचा करते थे, जिससे इनको क्या होता था, मुनाफा हुआ करता था, ठीक है दोस्तों। और मुनाफे के साथ उसको बेचते थे। जो उनका कारवां मतलब टांडा हुआ करता था, उनमें छः से सात सौ तक लोग हो, हो सकते थे एक साथ। और वो एक दिन में क्या करते थे, छः या सात मील से ज़्यादा उस समय सफ़र नहीं किया करते थे। कितनी, छः या सात मील से ज़्यादा सफ़र नहीं किया करते थे। और यहाँ तक कि ठंडे मौसम में भी इतना ही सफ़र किया करते थे। और अपने जो उनके जो पशुचर मतलब गाय और बैल से क्या करते थे, सामान को उतार उतारा और चढ़ाया करते थे, फिर उनको चढ़ने के लिए वो वहाँ पर खुला छोड़ दिया करते थे, क्योंकि यहाँ ज़मीन पर्याप्त है और उन्हें रोकने वाला वहाँ पर कोई नहीं हुआ करता था। और आजकल भी हम वर्तमान में क्या करते हैं, शहरों में ये सब चीज़ें देखा करते हैं, ठीक है ना दोस्तों। फिर हम बात करेंगे यहाँ पर इसके बाद में इन खानाबदोश और घुमंतु लोगों के बारे में बात करते हैं। इस इनके बाद में हमने देखा था <clears throat> कि इन जैसे इनके पास पशुचारी लोग हुआ करते थे, मतलब मवेशी, तो जैसे गाय बैल के बाद में हो सकता है कुछ लोगों के पास क्या हुआ करते थे, घोड़े भी हुआ करते थे। क्या हुआ करते थे, घोड़ा, ठीक है ना। कुछ लोगों के पास क्या हुआ करते थे, घोड़े भी हुआ करते थे। जैसे जानवरों को पालने पोसने और संपन्न लोगों के हाथ में उन्हें बेचने का काम किया करते थे। जैसे छोटे मोटे जो फेरी वालों के पास विभिन्न जातियाँ के जो जो होते थे वो विभिन्न जातियों के समूह हुआ, हुआ करते थे उस समय, जो एक स्थान से दूसरे स्थान पर भ्रमण किया करते थे। ये लोग क्या करते थे फेरी वाले, मैंने आपको बताया था, जैसे करतब दिखाया करते थे, जैसे कैसे कि ये लोग रस्सी पर सरकंडे की चीज़ें, फूस की चटाई और मोटे बोर जैसे माल भी वहाँ पर बेचा करते थे। ठीक है दोस्तों, कभी-कभी भिक्षुक लोग भी क्या किया करते थे कि इन घुमंतु सौदा सौदागरों का काम किया करते थे। ठीक है दोस्तों, क्या करते थे, इन घुमंतु सौदागरों का काम किया करते थे। और हम देखते हैं इन फेरी वालों के साथ कुछ गायक भी हुआ करते थे, कुछ नर्तक भी होते थे जो अपने, और कुछ ऐसे नाटक का जो तमाशा दिखाने वाले लोग भी वहाँ पर उनके साथ जातियाँ रहा करती थी, जो विभिन्न गाँवों या नगरों में कमाई के लिए अपनी कला का क्या करते थे, प्रदर्शन किया करते थे। ठीक है चलो, ठीक है ना। फिर हम देखेंगे यहाँ पर इसके बाद में, इन खानाबदोश के बाद में नई जातियाँ और उनकी श्रेणियाँ, नई जातियाँ और उनकी श्रेणियों के बारे में हम देखेंगे। क्या नई जातियाँ उनकी श्रेणियाँ कैसे आती गई दोस्तों, जैसे जैसे समाज बदलता गया उनमें परिवर्तन आते गए थे, तो यहाँ इनमें इनका भी क्या होने लगा था, यहाँ पर इनमें भी परिवर्तन होने लगे थे। तो ज, तो क्यों होता है ये परिवर्तन दोस्तों कि जैसे जैसे क्या हुए समाज की ज़रूरतें बढ़ती गई थी, ठीक है ना, तो जो आर्थिक रूप से जो साधन थे वो भी डेवलप होते गए, मतलब अर्थव्यवस्था में परिवर्तन आने आने लगा था धीरे धीरे। और जैसे जैसे अर्थव्यवस्था में परिवर्तन आने लगा तो समाज की ज़रूरतें भी बढ़ने लग बढ़ बढ़ती गई थी। और जब समाज की ज़रूरतें बढ़ती गई तो हम देख सकते हैं जो ये फेरी वाले लोग आते हैं, या ये जो बंजारे लोग हुआ करते थे, या जो जनजातियाँ हुआ करती थी, ये जो तमाशबीन जो लोग जैसे कोई करतब दिखाने वाले, नाटक दिखाने वाले, नर्तक लोग थे या गायक लोग हुआ करते थे, इनकी भी आवश्यकता क्या थी, बढ़ने लगी थी। क्यों, लोगों के पास पैसे आने लगे तो लोग इनका एक मनोरंजन के रूप में इनका एक साधन होने लगा था। ठीक है दोस्तों, और इन वर्णों के भीतर क्या होने लगा था कि छोटी-छोटी जो जातियाँ थी, थी जो छोटी-छोटी वो जातियाँ क्या थी, उभरने लगी थी। जैसे हम एग्जाम्पल के रूप में यहाँ पर ले सकते हैं आपके लिए कि ब्राह्मणों के बीच भी क्या थी, नई जातियाँ सामने आ, आ, आने लगी थी उस समय। और दूसरी ओर हम देखते हैं कि कई जो जनजातियाँ थी वहाँ पर सामाजिक समूहों के में क्या थी कि जो जाति थी वो विभाजित होने लगी थी। जैसे समाज, उनको भी समाज में शामिल कर लिया गया था, उनको स-, उनको भी क्या था कि उन्हें जनजातीय को नहीं, उनको एक जाति का दर्जा दिया जाने लगा था। ठीक है ना दोस्तों। जैसे जो शिल्पकार थे, क्या थे, जैसे पहले पहले क्या जाति हुआ करती थी, शिल्पकार जाति थी, इनसे कुछ छोटी छोटी नई जाति आने लगी थी, जैसे लोहार, लोहार हो गया दोस्तों, सुनार हो गया, ठीक है ना। और या क्या वो एक, एक और कौन सी आ गई, बढ़ई, बढ़ई जाति आने लगी थी। जो राज घराने में थे वो क्या थे दोस्तों, राज मिस्त्री होने लगे थे। क्या थे, राज मिस्त्री होने लगे थे, ठीक है। और ब्राह्मणों द्वारा भी इन, इन ब्राह्मणों द्वारा इनको क्या दी थी, एक जाति के रूप में उनको मान्यता दे दी गई। अब वर्ण की बजाय जाति समाज के संगठन का आधार बन चुकी थी। क्या थी दोस्तों, अब यहाँ पर वर्ण, वर्ण के जगह क्या हो गया था, वर्ण खत्म हो गया, यहाँ पर समाज में एक जाति का आधार बन गया था। किसका बन गया था, जाति का आधार बनने लगा था वर्ण के स्थान पर, ठीक है दोस्तों। फिर यहाँ पर जैसे जाति पर विचार विमर्श की बात आती है तो हम बात करेंगे जो हमारा वर्तमान के तमिलनाडु के तिरु, तिरुचिरापल्ली तालुक में, कौन सा दोस्तों, वर्तमान के तमिलनाडु के जो तिरुचिरापल्ली क्षेत्र आता है उसका एक तालुक में क्या होता है दोस्तों, स्थित उर-, उरिया कोंडन एक आती है, कौन सी, उरिया कोंडन उदयार की बारहवीं शताब्दी के अभिलेख में जो पहला अभिलेख प्राप्त होता है कौन सा, उरिया कोंडन उदयार के बारहवीं शताब्दी के अभिलेख में ब्राह्मणों की एक सभा के विचार विमर्श का वहाँ पर वर्णन मिलता है। कौन सा, जैसे वो बात करेंगे रथकारों की बात करेंगे, ठीक है। रथकार कौन होते हैं, जो रथ बनाने वाले लोग होते हैं वो रथकार कहलाते हैं। उनकी वहाँ पर क्या किया गया, उनकी वहाँ पर सामाजिक स्थिति के बारे में वर्णन किया गया है। किसके बारे में, रथकारों की सामाजिक स्थिति के बारे में उसमें वर्णन किया गया है कि उन्होंने इस जाति के काम काज तय किए थे, जिसमें इसमें रथ बनाने वाले किसमें ले सकते हैं, इसको वास्तुकला के रूप में एक उदाहरण ले सकते हैं। किसका, वास्तुकला का। जो वास्तुकला रथों और गाड़ियों का निर्माण या मंदिर द्वारा द्वार बनाना या मूर्तियां स्थापित करना, ठीक है ना, और बलि के लिए लकड़ियों से बने साज सामान तैयार करना, मंडप बनाना, राजा के लिए जेवर बनाना, उनको क्या कहा गया था, वे रथकार कहलाए थे। वो वे क्या कहलाए थे, रथकार कहलाए थे, ठीक है ना दोस्तों। तो हम यहाँ पर इनकी चर्चा कर लेते हैं। फिर बात धीरे धीरे से बात करेंगे, यहाँ पर ग्यारहवीं और बारहवीं सदी की बात करते हैं तो क्षत्रियों के बीच एक नए नए राजपूत गोत्रों की ताकत में काफ़ी, ताकत में भी वहाँ पे काफ़ी एक बढ़ोतरी होने लगी थी। कौन सी आती है दोस्तों, जैसे हमने पढ़े थे हूण वंश आ जाता है, चालुक्य आ जाते हैं, चंदेल आ जाते हैं, तो ये दूसरी वंश परंपराओं में आते हैं। क्या आते हैं, दूसरी वंश परंपराओं में आने लगे थे, ठीक है ना दोस्तों। इनमें से कुछ जो पहले जो जनजातीय हुआ करती थी उनके बारे में भी वहाँ पे वर्णन मिलता था, जो भी कुछ अपने को क्या मानती थी यहाँ पर राजपूत माना करती थी। धीरे धीरे क्या थे, जो पुराने शासकों की जगह है वो विशिष्ट कृषि वाले क्षेत्रों में आने लगी थी, पुराने शासक क्षेत्रों की जगह, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर क्या होते थे, कई तरह के परिवर्तन हो लगे, होने लगे थे। शासक, शासक वर्ग क्या करते थे, जो शक्तिशाली राज्यों के निर्माण में अपनी संपदा, मतलब अपनी संपदा का ज़्यादा इस्तेमाल करने लगे थे, ठीक है दोस्तों।
फिर हम बात करेंगे कि जो शासक थे के रूप के रूप में राजपूत गोत्रों के उदय का उद, उद, उदय होने लगे थे। जनजातीय लोगों ने इसका क्या किया था, वहाँ पर अनुसरण किया था। जैसे धीरे धीरे ब्राह्मणों के समर्थन से कई जनजातियाँ जाति व्यवस्था का हिस्सा बन गई थी। वो मैंने आपको अभी इधर ही शिल्पकार के रूप में मैंने आपको यहाँ पर एक उदाहरण दिया था। ठीक है दोस्तों, और जो बहुसंख्यक आबादी वाले आबादी वाले जो समाज हुआ करते थे वो क्या होने लगे थे, छोटी छोटी जातियों में विभक्त होने लगे थे। किसमें? छोटी छोटी जातियों में विभक्त होने लगे थे यहाँ पर। अब हम बात करेंगे वो छोटी छोटी जातियों में विभक्त कैसे हो गए थे। जैसे हम बात करेंगे पंजाब सिंध की बात करते हैं, या उस उत्तर पश्चिमी जो सीमा वाले प्रभुत्वशाली जो जनजातियाँ वहाँ, अगर वहाँ पे बात करते हैं तो उन जनजातियों ने काफ़ी पहले क्या किया था कि इस्लाम को अपना लिया था। वहाँ पे कौन सी? उत्तर पश्चिम की, जो ये उत्तर पश्चिम की सरहद वाला भाग है, अफगानिस्तान पाकिस्तान ईरान वाला, इधर वाला जो पार्ट पड़ता है, इन्होंने क्या कर लिया था कि इस्लाम को अपना लिया था। ठीक है ना। तो इस्लाम को अपना लिया तो ये जाति व्यवस्था को क्या करते थे, नकारने लगे थे। तो ये क्या करते थे, जो इस्लाम था तो ये इस्लाम को फॉलो कर, करते थे। तो यहाँ पर इन्होंने क्या किया था कि जाति व्यवस्था को इनकार कर दिया था। और जो सनातनी हिंदू धर्म के द्वारा जो प्रस्तावित थे, जैसे गैर बराबरी वाला जो सामाजिक व्यवस्था इन इलाकों में बड़े पैमाने पर स्वीकार नहीं की गई थी। ठीक है दोस्तों, अब आते हैं यहाँ पर। तो इसका मतलब धीरे धीरे जो सामाजिक परिवेश था या जो सामाजिक स्थितियाँ थी वो बदलने लगी थी। यहाँ पर क्या थी, वो बदलने लगी थी। जैसे हम बात करेंगे यहाँ पर एक, जैसे सामाजिक स्थिति जो बदलने लगी थी, तो उसमें सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पर आपके गोंड जनजाति के बारे में। किसकी? गोंड जनजाति के बारे में। ठीक है दोस्तों, ये क्या थी कि एक वन प्रदेश पर रहने वाली जाति थी। कौन सी? विशाल वन प्रदेश में रह, रहने वाली जाति थी। ठीक है, और कहाँ पर रहा करती थी गोंड क्षेत्र? ये गोंडवाना क्षेत्र में। कौन से क्षेत्र में दोस्तों? इसका क्षेत्र कौन सा हुआ करता था? गोंडवाना नामक विशाल वन प्रदेश में यहाँ रहा करती थी। ठीक है, ये स्थानांतरित कृषि पर आधारित थी, मतलब अलग अलग जगह पर क्या करती थी, कृषि किया करती थी। और विशाल गोंड जनजाति कई छोटे छोटे कुलों में बटी हुई थी। ठीक है, स्थानांतरित कृषि क्या होती है, जैसे जो कृषि के जो वन प्रांत के पेड़ों और झाड़ियों को पहले काटा और जलाया जाता था, फिर उसी की राख में क्या करते थे, फसलों को ये वहाँ पर बो दिया करते थे। ठीक है दोस्तों, यह जमीन क्या करती थी, अपनी उर्वरता को खो देती है।
तब ज़मीन का दूसरा टुकड़ा क्या करते थे, इसको ये साफ किया जाता था और इसी तरह से क्या करते थे, इसको फसलों को ये उगाया जाता था। ठीक है दोस्तों, और फिर हम बात करते हैं कि इस समय जो प्रत्येक कुल का अपना इनका जो राजा या जो होता था वो क्या करता था कि जिस समय दिल्ली के सुल्तानों की ताकत, सुल्तानों की जो ताकत थी वो बढ़ने लगी थी, उनका प्रभुत्व बढ़ सॉरी घटने लगा था, उनका प्रभुत्व घटने लगा था। तो उसी समय कुछ बड़े गोंड राज्य क्या करते थे कि छोटे गोंड सरदारों पर हावी होने लगे थे। और अकबर के शासनकाल के समय अगर हम देखेंगे तो एक हमारा उस समय एक इतिहास की पुस्तक आता है, कौन सा ग्रंथ आता है, अकबरनामा। कौन सा आता है दोस्तों? अकबरनामा में इनका वर्णन किया गया है कि गढ़ कटंगा के गौड़ राज्य में सात हजार सत्तर हजार गांव हुआ करते थे। कौन से, कितने, कौन से, कौन से राज्य में दोस्तों? गढ़ कटंगा के गोंड राज्य में सत्तर हजार गांव हुआ करते थे। और इन राज्यों में क्या था, जो इनकी जो प्रशासनिक व्यवस्था थी, इन राज्यों में इनकी जो प्रशासनिक व्यवस्था क्या थी दोस्तों, केंद्रीकृत प्रशासनिक व्यवस्था हुआ करती थी। और गढ़ राज्य थे जो गढ़ों में विभाजित हुआ करते थे, गढ़ों में विभाजित हुआ करते थे। हर गढ़ किसी खास क्या हुआ करता था, हर गढ़ किसी खास गोंड कुल के नियंत्रण में हुआ करता था। ठीक है दोस्तों, ये क्या थे कि ये पुनः ये पुनः ये पुनः क्या थे, जो चौरासी गांव की इकाइयों में क्या थे, विभाजित होते थे, जिन्हें क्या कहा जाता था, चौरासी कहा जाता था, जिन्हें, ठीक है ना, जिन्हें चौरासी कहा जाता था। और चौरासी का जो उप विभाजन था वो किसमें होता था, इन चौरासी का जो उप उप विभाजन था बर हो बर होतों में हुआ करता था। जो क्या थे, जो बर होते मतलब बारह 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 गांव से मिलकर बनते थे। और इन उन राज्यों ने क्या किया था, इन राज्यों ने दोस्तों, इन राज्यों ने क्या किया था, आपके गोंड समाज के जो चरित्र था उसको बदल दिया था, उसका जो चरित्र या जो उसका चित्र हुआ करता था उसको बदल दिया था। ठीक है ना दोस्तों। अब गोंड राजा क्या करते थे, अनुदान में भूमि प्राप्त भूमि प्राप्त की थी और अधिक प्रभावशाली बन जाते हैं। क्या किए थे कि ब्राह्मण लोगों ने इनको क्या किया था कि इनको भूमि उनको भूमि अनुदान के रूप में दी थी, उसकी वजह से ये क्या थे, अधिक शक्तिशाली बन गए थे। और गोंड सरदारों को क्या होता है दोस्तों कि राजपूतों के रूप में भी क्या थे, मान्यता प्राप्त करने की उनकी एक इच्छा जागृत होने लगी थी। इसलिए उन्होंने क्या किया था, जो इनका सत्तर हज़ार गांव देखते हैं हम गढ़ कटंगा में, तो ये क्या करते हैं कि उस समय गौड़ राजा हुआ करता था। कौन दोस्तों, एक गोंड राजा था उस समय अमनदास।
कौन आता है? गोंड राजा अमनदास। क्या करते, अमनदास ने संग्राम शाह की उपाधि धारण कर ली थी। यह क्या करता है, किसकी उपाधि धारण कर लेता है? संग्राम शाह की उपाधि धारण कर लेता है। फिर उसका पुत्र कौन आता है? दलपत ने महोबा के, हाँ तो हम ये पढ़ते हैं जब इतिहास के आगे के बारे में, राजपूत वंशों के बारे में पढ़ेंगे तो उसके पुत्र दलपत ने ये क्या करेगा, सहोबा के, हाँ, महोबा के चंदेल राजपूत राजा सालवाहन की पुत्री राजकुमारी दुर्गावती से वो विवाह कर लेता है। कौन कर लेता है दोस्तों? <clears throat> बताता हूँ मैं आपको एक बार अच्छे से। मैंने आपको बताया था किसे, गढ़ कटंगा के गोंड राजा कौन आता है दोस्तों? ये कहाँ से आएंगे आपके? गढ़ कटंगा के राजा कौन आते हैं? अमनदास आते हैं। इन्होंने किसकी उपाधि धारण करते हैं? ये उपाधि धारण करते हैं संग्राम शाह की उपाधि धारण करते हैं। किसकी? संग्राम शाह की इन्होंने उपाधि धारण करते हैं। इसके पुत्र, इसके पुत्र कौन होते हैं? दलपत, ठीक है ना। संग्राम शाह के पुत्र कौन होते हैं दोस्तों? दलपत होते हैं। दलपत ने क्या किया था? महोबा के, महोब, महोबा के शासक कौन आते हैं आपके? चंदेल राजपूत कौन होते हैं? राजा सालवाहन। और ये राजा सालवाहन कौन होते हैं आपके? चंदेल के शासक। इस सालवाहन की पुत्री, सालवाहन की कौन होती है दोस्तों? पुत्री होती है। कौन होती है? राजकुमारी दुर्गावती। दुर्गावती से किसका विवाह हो जाता है दोस्तों आपके? दुर्गावती से किसका विवाह होता है? मतलब दलपत वेड्स दुर्गावती, इन दोनों का क्या हो जाता है दोस्तों आपके विवाह के। तो ये दलपत क्या करता है, चंदेल के शासक राजा सालवाहन की पुत्र राजकुमारी दुर्गावती से इसका विवाह हो जाता है। और ये दलपत कौन होता है दोस्तों आपके? दलपत गढ़ कटंगा के शासक अमनदास का पुत्र होता है। और अमनदास क्या करता है, स्वयं को उपाधि दे देता है किसकी? संग्राम शाह की उपाधि दे देता है, ठीक है। और किसके? दलपत महोबा के चंदेल शासक राज सालवाहन की पुत्री दुर्गावती से यहाँ पे विवाह कर लेता है, ठीक है दोस्तों। अब दलपत की जो मृत्यु होती, मृत्यु है वो कम उम्र में हो जाती है। अब रानी दुर्गावती क्या होती है दोस्तों, ये राजपूत की पुत्री होती है, तो ये क्या होगी, ये शासक वर्ग के योग्य होती है। क्या होती है? बहुत दुर्गावती बहुत क्या होती है दोस्तों, योग्य होती है। उसने क्या किया थे, अपने पाँच साल के पुत्र इसका कौन होता है? दुर्गावती का एक पुत्र उत्पन्न होता है। कौन होता है इनसे? वीर नारायण। कौन सा पुत्र होता है? वीर नारायण इनका पुत्र होता है। वीर नारायण के नाम पर शासन की कमान ये क्या करती है? संभाल लेती है, मतलब उसका, इसके एक संरक्षण, उसका संरक्षण करने लगती है वहाँ पर। उसके समय में क्या होता है, जो राज्य का और अधिक विस्तार हुआ था, और अधिक विस्तार होने लगता है। ठीक है दोस्तों, फिर क्या आता है दोस्तों, जो 1565 का समय आता है, कब आता है दोस्तों? 1565 ईस्वी में। ठीक है ना, 1565 ईस्वी में क्या होता है कि मुगल क्या होता है वहां पर आपकी आसिफ खान के नेतृत्व में मुगल सेना ने क्या किया था, आसिफ खान के नेतृत्व में मुगल सेना ने वापस जो आपका गढ़ कटंगा क्या आता है, गढ़ कटंगा पर क्या कर देती है, हमला कर देती है। और रानी दुर्गावती ने क्या किया था, इसका किसका, आसिफ खान का, आसिफ खान वर्सेज गढ़ कटंगा, मतलब उस समय कौन होती है, दुर्गावती क्या होती है, कमान संभालती है अपने पुत्र के रूप में, एक शासक के रूप में, वह उसका जमकर सामना करती है। लेकिन यहाँ पर क्या होती है दोस्तों, दुर्गावती क्या क्या होती है, यहाँ पर हार जाती है। किससे? आसिफ खान से यहाँ पर हार जाती है। उसने समर्पण करने की बजाय क्या किया था, दुर्गावती ने यहाँ पर शहीद होना मतलब मर जाना बेहतर समझा था। और उसका पुत्र भी तुरंत तुरंत क्या होता है वहाँ पर, उसका तुरंत बाद में लड़ता हुआ यहाँ पर मारा गया था। ठीक है ना दोस्तों। और इसका जो मध्य प्रदेश में हम क्या देखते हैं कि गोंड जाति के एक पत्थर पर एक नक्काशी नुमा एक चित्र बनाया गया है, वो वो भी हम यहाँ पर आप नेट के माध्यम से दोस्तों देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, इसका मतलब क्या था कि जो गढ़ कटंगा था वह क्या था, एक समृद्ध राज्य था दोस्तों। क्या था, एक समृद्ध राज्य हम मान सकते हैं। यहाँ पर हाथियों को पकड़ने और दूसरे राज्यों को निर्यात करने के व्यापार में खासा धन कमाया गया था। किसके मतलब हाथियों को खरीदा और बेचा जाता था, इससे एक अच्छा यहाँ पर धन कमाया जाता था। जब मुगलों ने गोंडों को यहाँ पर हराया था तो उन्होंने देखा था कि लूट में ये क्या करते हैं कि यहाँ से बेशकीमती सिक्के और बहुत बहुत मात्रा में यहाँ से हाथी और हा, हाथी यहाँ से लेकर चले जाते हैं। उन्होंने क्या किया था, राज्य का एक, एक जो भाग था मुगलों ने अपने हिस्से में कर लिया था, मतलब अपने कब्जे में ले लिया था। और जो कुछ भाग था जो ये वीर नारायण के चाचा आते हैं, किसके, वीर नारायण के चाचा थे। कौन थे दोस्तों इसके चाचा? चाचा चंद्र शाह। किसके? वीर नारायण, मतलब दलपत के छोटे भाई हुआ करते थे और वीर नारायण के चाचा चंद्र शाह को दे दिया था। और गढ़ पतंग कटंगा के पतन के बावजूद गोंड राज्य दोस्तों कुछ समय तक चलता रहा, लेकिन वे काफ़ी कमज़ोर हो गए थे। उस वजह से बाद में जो अधिक शक्तिशाली यहाँ पर बुंदेल और मराठों के खिलाफ उनके संघर्ष क्या रहते हैं यहाँ पर असफल रहते हैं।
अभी हम क्या देख रहे थे दोस्तों, हमने देखा था जनजातियों के बारे में, ठीक है ना। कौन सी जनजाति, जैसे मैंने बताया था आपको अभी थोड़ी देर पहले ही, दो मिनट पहले, पंजाब में खोखर जनजाति के बारे में बताया था। और खोखर जनजाति के बारे में बात करते करते मैंने बताया था कि वो तेरहवीं चौदहवीं सदी में आई थी। उसके बाद में गक्खर लोग ज़्यादा महत्वपूर्ण हो गए थे। उन गक्खर के जो मुखिया थे वो कौन थे आपके? कमाल खान गक्खर थे, जो अकबर के बादशाह अकबर के भी समकालीन उनके मनसबदार हुआ करते थे। फिर यहाँ पर लंगाह व अर्गुन जो लोग थे उनका प्रभुत्व यहाँ पर बढ़ गया था, ठीक है दोस्तों, यहाँ पर भी उनका प्रभुत्व बढ़ गया था। फिर हमने यहाँ पर देखा था गोंड जनजाति के बारे में, किसके बारे में? गोंड जनजाति के बारे में। अब हम जो दोस्तों यहाँ पर देखेंगे, हम अब देखेंगे यहाँ पर कौन सी जनजाति के बारे में देखेंगे, उसका हम यहाँ पर अध्ययन कर लेते हैं। अब हम यहाँ पर लेंगे आपके लिए अहोम, अहोम को। अब ये दोस्तों ये अहोम के बारे में क्या देखेंगे, जो ये अहोम जनजाति थी, ठीक है ना, ये जो आपके अहोम जो जनजाति थी, ये मतलब सबसे पहले देखते हैं ये कौन सी शताब्दी में, ये कौन सी सदी में आती है। ये आपके आते हैं दोस्तों सबसे पहले तेरहवीं सदी में। कब आएंगे? तेरहवीं सदी में आएंगे। और तेरहवीं सदी में अहोम है वो कहाँ से आएंगे आपके? अहोम क्या आएंगे, जो आपके मौजूदा म्यांमार आता है, कौन सा? म्यांमार आता है। ये म्यांमार से आके क्या करते हैं आपके, ये म्यांमार से आके क्या करेंगे दोस्तों, ब्रह्मपुत्र घाटी में बस बस गए थे, ब्रह्मपुत्र घाटी में बस गए थे। तो ये म्यांमार से आके क्या होते हैं दोस्तों आपके, ये अहोम जो हैं तेरहवीं सदी में म्यांमार से आके ब्रह्मपुत्र घाटी में आ बसे थे, ठीक है दो लोग। और उन्हें क्या कहा जाता था दोस्तों, उन्हें जो ये ब्रह्मपुत्र में जब आते हैं दोस्तों, इन्हें यहाँ पर क्या कहा जाता था, इन्हें भुइया कहा जाता था। क्या कहा जाता था इन्हें? भुइया कहा जाता था। भुइया, भुइया क्या होता है दोस्तों, ये जो भुइया आता है इसका मतलब क्या होता है, भूस्वामी होता है। क्या होता है दोस्तों, इनको क्या कहा जाता था, भूस्वामी कहा जाता था यहाँ पर। अब ये भूस्वामी क्यों कहा जाता था, क्योंकि ये ये क्या थी कि लोगों की पुरानी राजनीतिक व्यवस्था को, जो उस समय की जो पुरानी राजनीतिक व्यवस्था होती थी उसका ये दमन करके नए राज्य की स्थापना की थी इन्होंने। क्या की थी, नए राज्य की स्थापना की थी। मतलब हम क्या करते हैं, किसी भी जगह जाते हैं कि कोई किसी कोई किसी स्थान पर या किसी प्लेस पर क्या होता है, किसी ज़मीन पर कोई पुराने लोग रहा करते हैं, हम उसको क्या करते हैं, उनका दमन करके या उनको क्या करते हैं, उनको वहाँ से आक्रमण करके भगा देते हैं और वहाँ पर किसी भूमि पर हम कब्जा कर लेते हैं। तो हम, और वो अधिक संख्या में करते जाता है तो उसको हम बोलते हैं भूस्वामी बोलते हैं, ये एक भू माफिया या भूस्वामी कहा जाता है। तो इसी प्रकार ये क्या थे, उन्होंने भी लोगों की एक एक लैंग्वेज के रूप में अगर बोलते हैं तो लोगों की पुरानी राजनीतिक व्यवस्था का दमन करके नए राज्य की स्थापना की थी। तो इसलिए इन्हें क्या कहा जाता था, भूस्वामी। और उस समय इनका क्या प्रचलन था दोस्तों, इनको भूइया कहा जाता था, ठीक है दोस्तों।
अब तेरहवीं सदी के बाद में बात करते हैं दोस्तों, यहाँ पर हम जब आते आएंगे तो हम बात करेंगे यहाँ पर सोलहवीं सदी की, इसी अहोम ज-, ज-, जाति के बारे में बात करेंगे। कौन सी? सोलहवीं सदी की बात करते हैं इनके समय में। तो ये सोलहवीं सदी के दौरान क्या होता है उस समय दोस्तों, उन्होंने एक आते हैं चूटियों, एक वर्ड आता है क्या, चूटियों, ठीक है ना। कब होता है दोस्तों? 1523 में, मैं बता रहा हूँ। और घटना आती है 1523 की और 1581 की। कौन सी आती है? एक, एक, एक और आती है दोस्तों, कोच होजो, कोच होजो 1523 और 1581, 1581 के। तो ये इस समय क्या होता है, चूटियों और कोच होजो के राज्यों को ये क्या करते हैं, अपने राज्य में मिला लिया इन्होंने। क्या किया, इन जो ये ज-, इन, इनके दोनों के जो राज्य थे, इनके राज्यों को क्या करते हैं, इनके राज्यों पर आक्रमण करके इनके राज्यों को अपने राज्यों में क्या कर लेते हैं, यहाँ पर विलय मतलब मिला लेते हैं। इसलिए इन्हें क्या कहा गया था दोस्तों, आपके भूस्वामी कहा गया था। क्या कहा, क्या कहा गया था? कोच हाजो, ठीक है ना। ये क्या था? कोच होजो, या कुछ जगह हम ये भी देखेंगे आपके, जैसे NCERT की बात करते हैं तो इनको कोच हाजो भी कहा गया है। क्या कहा गया है? कोच हाजो भी इनको कहा गया है, ठीक है ना दोस्तों। और उन्होंने क्या किया था यहाँ पर, इनको अपने राज्यों में 1523 और 81 में क्या, सबसे पहले 1523 में इन चूटियों को ये मिला लेते हैं अपने राज्य में सोलहवीं सदी में। फिर सोलहवीं सदी में आपके 1581 में क्या करेंगे, कोच हाजो को ये भी अपने राज्य में मिला लेते हैं। फिर धीरे धीरे क्या करेंगे, उन्होंने कई अन्य जातियों को भी अपने अधीन कर लिया था। इसलिए मैंने आपको बताया था कि हम काफ़ी बार आक्रमण करके किसी भी भूमि को अपने कब्जे में ले लेते हैं, हम भूस्वामी कहलाते हैं। तो इसी वजह से एक भूस्वामी से आपको पता चल रहा है कि अलग अलग समय में इनका जितना भी शासनकाल रहा था उस दौरान ये क्या करते हैं, सभी को अपने राज्य में मिलाते जाते हैं, ठीक है दोस्तों। फिर अहोमों ने क्या किया था, अहोम क्या करते हैं, एक बड़े राज्य की स्थापना कर लेते हैं। धीरे धीरे क्या कर लेंगे, एक बड़े राज्य का निर्माण कर लिया था इन्होंने, अहोमों ने, ठीक है ना। और इसके लिए इन्होंने क्या किया था, 1530 के दशक में ही कर लिया था। क्या कर लिया था, 1530 का जो समय आता है उसी, उसी के दशक में ये क्या कर लेंगे, अहोमों ने एक बड़े राज्य का निर्माण करता है। इतने वर्षों पहले ये क्या करते हैं, मतलब एक सोलहवीं सदी में, तेरहवीं से सोलहवीं सदी के रूप में क्या कर लेते हैं आपके आग्नेय, आग्नेय जो शस्त्र होते हैं दोस्तों, कौन से, आग्नेय अस्त्रों, शस्त्र और अस्त्र में बहुत फर्क होता है दोस्तों। क्या होता है, शस्त्र और अस्त्र में भी बहुत फर्क होता है। तो ये उस समय भी क्या करते हैं, आग्नेय अस्त्रों का भी क्या करते हैं, यूज करने, यूज करने लगे थे उस समय में भी। और अगर जो इनका यूज किया जाता था, मतलब ये क्या थे दोस्तों, जब हम बात करेंगे सत्तरवीं शताब्दी की, मतलब 1660 ईस्वी की, 1660 ईस्वी में क्या किया था इन्होंने, तोप का इस्तेमाल करना, करना कर दिया था। अगर ये तोप का इस्तेमाल करते थे, मतलब ये क्या करते थे, जो बारूद का इस्तेमाल करते थे वहाँ पर, और जो बारूद होता था वो किस प्रकार का होता था आपके दोस्तों, उच्च स्तरीय बारूद का इस्तेमाल किया था इन्होंने, उच्च स्तरीय बारूद का इन्होंने इस्तेमाल किया था। कब किया था, 1660 के समय में, धीरे धीरे आते आते कर लेते हैं। और जो अहोम होते हैं दोस्तों, अहोमों का क्या होता है दोस्तों आपके, जो दक्षिणी पश्चिमी क्या होता है, जो अहोम क्या करते हैं आपके अहोम लोगों को दक्षिणी पश्चिमी से कई आक्रमणों, आक्रमणों का सामना करना पड़ा था अहोम लोगों को भी, ठीक है ना। कब करना पड़ता है, एक व्यक्ति आता है दोस्तों, दक्षिणी पश्चिमी से आक्रमण का सामना करना पड़ा, और कब होता है, यह जो होता है एक व्यक्ति आएगा आपके मीर जुमला। कौन आएगा दोस्तों, मीर जुमला आएगा। कब आता है, सोलह सौ बासठ ईस्वी में, सोलह सौ बासठ ईस्वी में यह आता है। और सोलह सौ बासठ में क्या करता है कि मीर जुमला की जो नेतृत्व होता है उसमें मुगलों ने क्या किया था, अहोम पर आक्रमण कर दिया था। क्या कर दिया था मुगलों ने अहोम पर, मुगलों ने क्या कर दिया था आपके अहोम पर आक्रमण कर दिया था, ठीक है दोस्तों। तो मीर जुमला ने क्या किया था आपके अहोम पर क्या कर दिया था, हमला, ठीक है। और मीर जुमला क्या था कि किसके नेतृत्व में आता है ये आपके, मीर जुमला ने सोलह, आप लिख सकते हो उस लाइन को कि मीर जुमला ने सोलह सौ बासठ ईस्वी में मुगलों के नेतृत्व में अहोम लोगों पर हमला कर दिया था। और अहोम क्या करते हैं, बहादुरी से सामना करने के बावजूद भी क्या होते हैं, इन अहोम, अहोमों की यहाँ पर क्या हो जाती है दोस्तों, पराजय हो जाती है। अहोमों की क्या होगी यहाँ पे पराजय हो जा-, हो जाती है। और विजय किन की होती है दोस्तों आपके, इन मीर जुमला की होती है। किसके नेतृत्व में, मुगलों के नेतृत्व में ये यहाँ पर विजय हासिल करेंगे। कौन करेंगे आपके यहाँ पर, मुगल यहाँ पर हासिल करते हैं। लेकिन उस क्षेत्र में क्या होता है, उस समय मुगलों का जो प्रत्यक्ष नियंत्रण है वो ज़्यादा समय तक यहाँ पर नहीं बन, नहीं बना रहा था, ठीक है ना, ज़्यादा समय तक यहाँ पर इनका नियंत्रण नहीं बन सका था, ठीक है ना दोस्तों। और यहाँ पर क्या था, जो अहोम राज्य होते हैं वह क्या था दोस्तों, वह बेगार पर निर्भर था। किस पर, बेगार, ठीक है ना। और बेगार क्या होती थी, ये इनका कार्य क्या होता था कि लूटपाट और इनका कार्य था कि भूस्वामी के रूप में किसी भूमि पर नियंत्रण करना, वहाँ से जो भी चीज़ें मिलती थी उसी पर ये निर्भर रहा करती थी, ठीक है ना। और राज्य के लिए जिन लोगों से जबरन काम की काम लिया जाता था वे क्या कहलाते थे उस समय? बेगार था ना। तो बेगार क्या होता है कि जैसे किसी भी व्यक्ति को हम किसी भी प्रकार का काम करवाते हैं, उनको किसी भी प्रकार का कोई उपार्जन नहीं दिया जाता। उपार्जन मतलब किसी भी प्रकार का कोई भी उनको पारिश्रमिक नहीं दिया जाता है, तो वो क्या होता है आपका एक बेगार कहलाता है, ठीक है ना। तो उनको क्या कहा जाता था? आपके पाइक कहा जाता था, ठीक है ना। बिना आय या पारिश्रमिक के काम करवाना, ये क्या था? पाइक, ठीक है ना। या हम बोल सकते हैं इसको जबरन, जबरन काम करवाना भी क्या था? ये पाइक कहलाते थे। अहोम राज्य में एक जनगणना की गई थी, ठीक है ना। तो हम क्या लिख सकते हैं कि अहोम राज्य में क्या की गई थी? जनगणना की गई थी, ठीक है ना। अहोम राज्य में क्या की गई थी? जनगणना की गई थी। प्रत्येक गांव को अपनी बारी आने पर क्या करना था? तो निश्चित संख्या में पाइक भेजने होते थे, ठीक है ना। इनकी भी क्या होती थी, एक एक नियमावली चलती रहती थी उसके अनुसार। इसके लिए जनगणना के बाद क्या था, सघन आबादी वाला जो जहाँ पे आबादी ज़्यादा हुआ करती थी, इन इलाकों में, कम आबादी वाले इलाकों में लोगों को क्या किया जाता था, यहाँ पर लोगों को स्थान मतलब उनका ट्रांसफ़र कर दिया जाता था, ठीक है ना। इस प्रकार अहोम क्या थे, कुल अहोम के जो कुल मैंने बताई थी, जो पारिवारिक वंशज हुआ करते थे, वो टूटने लगे थे। फिर जैसे जैसे सोलहवीं शताब्दी के बाद सत्रहवीं शताब्दी का जो पूर्वार्ध पूरा मतलब उसका अंत आते आते जो प्रशासन था, ठीक है ना, वो वो क्या हो चुका था उस समय प्रशासन इनका सत्रहवीं शताब्दी का आते आते इनका प्रशासन क्या हो चुका था दोस्तों, केंद्रीकृत हो गया था। अहोमों का प्रशासन केंद्रीकृत हो गया था। और जो उस समय सभी जितने भी पुरुष और स्त्री, पुरुष जितने भी जो वयस्क पुरुष हुआ करते थे, युद्ध के दौरान सेना में अपनी सेवाएं प्रदान करने लगे थे। मतलब इन्होंने एक सैनिक व्यवस्था भी बना ली थी धीरे धीरे, हम ये बोल सकते हैं। और धीरे धीरे ये क्या करते हैं कि सत्रहवीं शताब्दी के आते आते ये लोग यहाँ पर क्या करेंगे, सिंचाई के साधन भी ले आएंगे। किसके माध्यम से, जैसे इन्होंने बांध का निर्माण कर लिया था। किसका, सिंचाई के लिए क्या करते हैं, इन्होंने बांध का निर्माण कर लिया था सिंचाई की व्यवस्था के लिए। और ये क्या करते हैं कि इस दूसरे जो सार्वजनिक कार्य थे उन सार्वजनिक कार्यों में भी जुटने लगे थे। अहोम लोग जो खेती किसकी किया करते थे, अहोम लोग आपके, हम यहाँ पर खेती की बात करेंगे अहोम लोगों की, ठीक है ना। तो ये चावल की खेती करते थे और उसके सहायता से क्या करते थे कि चावल की खेती के नए तरीके भी, ये नए तरीकों का ईजाद करने लगे थे। अहोम समाज कुलों में विभाजित था। जो इनके अहोम के जो समाज के जो कुल थे, क्या थे, अहोमों के जो कुल थे, इस कुल को क्या कहा जाता था आपके? खेल कहा जाता था। कि अहोमों के कुल को क्या कहा जाता था? खेल कहा जाता था, ठीक है ना दोस्तों। अहोमों के कुल को खेल कहा जाता था, ठीक है। वहाँ दस्तकारों की बहुत अलग अलग प्रकार की जातियाँ थी। अहोम क्षेत्र में दस्तकार क्या थे, उनके जो आसपास के जो गांव हुआ करते थे वहीं पर वो बसा करते थे। किसानों को अपने समुदाय के द्वारा क्या दी जाती थी, वहाँ पे ज़मीनें दी जाती थी दोस्तों, ठीक है सर। और जो स्टार्टिंग फेज था अहोम लोगों का, उसमें वो क्या करते थे, अपने जन अपने उनका जो जनजातीय जो देवता हुआ करता था, तो जन जनजातीय देवता की क्या करते थे वो पहले किसी भी कार्य से पहले क्या करते थे वहाँ पर वो इसकी उपासना किया करते थे। क्या करते थे, उसकी उपासना मतलब उसकी पूजा किया करते थे, ठीक है दोस्तों। और इसी अहोमों में क्या होता है, हम धीरे धीरे देखते हैं वहाँ पे जनजाति थी। फिर जो सत्तरवीं शताब्दी के अंत में जैसे जैसे हम जाते हैं तो वहाँ पर क्या होता है दोस्तों, आपके ब्राह्मण जाति जो आती है, धीरे धीरे ब्राह्मण जाति के प्रभाव में बढ़ोतरी होने लगी थी अहोमों के ऊपर, ठीक है ना। फिर उनकी बढ़ोतरी होने लगी तो वहाँ पे मंदिर निर्माण कार्य होने लगा। मंदिर और ब्राह्मणों को राजा के द्वारा क्या दी की जाती थी, राजा के द्वारा यहाँ पर इनको भूमि दान में दी, दी जाती थी, ठीक है ना। आ, फिर क्या आता है, एक काल आता है यहाँ पर शिव सिंह का। किसका काल आएगा दोस्तों आपके, यहाँ पर बात करेंगे, एक व्यक्ति आएगा, कौन आएगा, शिव सिंह आएगा, जो क्या आएगा आपके सत्रह सौ चौदह से सत्रह सौ चौदह से चौवालीस ईस्वी के मध्य, सत्रह सौ चौदह से सत्रह सौ चौदह से सत्रह सौ चौवालीस ईस्वी के काल में आएगा। ये हिंदू धर्म का वहाँ का पर, राजा था और वह वहाँ का क्या था कि उस समय शिव सिंह के काल में हिंदू धर्म जो था वहाँ का प्रधान प्रधान धर्म मतलब मुख्य धर्म हो गया था। क्या हो गया था इसके काल में, मुख्य धर्म क्या बन गया था? याद रखने की बात यही है कि शिव सिंह के काल में जो उस समय का जो मुख्य धर्म था वो हिंदू धर्म बन चुका था, ठीक है दोस्त। फिर क्या कहते जो इस, इस इसका मतलब ये था कि जो अहोम राजा थे इन्होंने हिंदू धर्म के अपनाने के बाद अपनी जो पारंपरिक जो सांस्कृतिक जो आस्था हुआ करती थी वह उन्होंने पूरी तरह से उनको अपनाया भी नहीं था और उनको छोड़ा भी नहीं था, ठीक है ना दोस्तों। और यह अहोम क्या हुआ करता था, एक प्रकार का एक परिष्कृत समाज हुआ करता था, ठीक है ना। और अहोम क्या करते थे, जब ब्राह्मणों को जैसे इन्होंने भूमि दान दी थी, इस भी इसी प्रकार ये क्या करते थे आपके कवि और जो विद्वान लोग हुआ करते थे इनको भी क्या करते थे, जमीन दान में ये दिया करते थे। धीरे धीरे ये क्या करते हैं कि जैसे जो नाट्य कलाकार आते हैं, जो होते हैं तमाश तमाशबिन जो लोग होते हैं उनको भी ये प्रोत्साहन देने लगते हैं, ठीक है ना। और इनके समय में जो संस्कृत की जो महत्वपूर्ण कृतियाँ थी ये क्या करते हैं उसका अपने ही स्थानीय भाषा में उसका अनुवाद करने लगी थी। क्या करने लगे थे, अपने ही स्थानीय भाषा में उसका अनुवाद करने लगी थी, ठीक है। अहोम भाषा थी, उसके बाद में क्या आती है यहाँ पर इन इनके जो कृतियाँ थी वो असमिया में भी लिखी गई थी। किसमें लिखी गई थी, जो असमिया भाषा आती है उसमें भी इनकी कृतियों को क्या इसका अनुवाद किया जाने लगा था। ठीक है दोस्तों, तो हम यहाँ पर एक ये मान सकते हैं कि इन जो जो हमने जनजातियों की यहाँ पर चर्चा की है, ठीक है ना, हाँ यहाँ पर चर्चा की है, तो हम ये लिख ले सकते हैं कि इसका एक निष्कर्ष लगे निकाल सकते हैं कि धीरे धीरे जो ये हम यहाँ पर आते हैं कि इन इन युगों के बारे में हमने इन शताब्दियों के बारे में हमने यहाँ पर चर्चा की है, तो इस उप महाद्वीप में क्या आता है, काफ़ी सारे सामाजिक परिवर्तन देखने को मिलते हैं। अलग अलग जैसे समुदाय आते गए थे, जाति आती गई थी, तो अलग अलग सांस्कृतिक हमने यहाँ पर परिवर्तन देखे थे। तो उनके सांस्कृतिक परिवर्तन के दौरान देखते हैं तो यहाँ पर सामाजिक परिवर्तन आते गए। जैसे हमने देखा था कि वर्ण आधारित समाज आता है और जैसे जैसे जनजातीय लोग आते गए थे तो ये लोग क्या करते थे कि एक दूसरे के साथ लगातार संपर्क में आते गए थे। इसी प्रकार इन्होंने अलग अलग प्रकार के आदान प्रदान दोनों ने अपने समाजों में किए थे और इनके अनुकूल और प्रतिकूल यहाँ पर हमने परिवर्तन देखे थे। ठीक है दोस्तों, और फिर देखते हैं यहाँ पर कि हमने विभिन्न प्रकार प्रकार के जनजातियाँ यहाँ पर आती गई थी। इन विभिन्न प्रकार के जनजातियों के हम अलग अलग प्रकार के यहाँ पर जीविकाएँ के जो साधन थे वो साधन देखे थे। अलग अलग इनके हमने इनके आस्था के जो सोर्स हुआ करते थे वो अलग अलग हुआ करते थे। ठीक है दोस्तों, और कई जातियाँ आधारित इसमें धीरे धीरे जो जाति जातियाँ आती हैं वो यहाँ पर इनका आधार, इनके समाज का आधार बनती गई थी। फिर देखते हैं धीरे धीरे कि कईयों ने तो जाति व्यवस्था और सनातनी हिंदू धर्म को ही यहाँ पर नकार दिया था, लेकिन कुछ जनजातियों ने यहाँ पर देखा था, जैसे अहोमों को देखा ही हमने, एक केंद्रीकृत और सुसंगठित प्रशासनिक व्यवस्था वाले राज्यों की यहाँ पर स्थापना की थी। ठीक है ना, और वे धीरे धीरे क्या हो गए थे दोस्तों कि वे राजनीतिक रूप से यहाँ पर ताकतवर बनते गए थे और यहाँ पर बड़े ही विशाल साम्राज्य का इन्होंने क्या किया था, यहाँ पर बड़े ही विशाल साम्राज्य की यहाँ पर स्थापना की थी और बड़े बड़े दूसरे साम्राज्यों के साथ इन्होंने क्या किया था, संघर्ष किया था। क्या किया था यहाँ पर, संघर्ष किया था। जैसे हम बात कर करते हैं, जैसे हमने मुगलों की बात की थी कि जो मीर जुमला आता है वो क्या करता है, मुगलों के सहायता से अहोमों पर आक्रमण, अहोमों पर सोलह सौ बासठ ईस्वी में क्या, क्या करेगा, आपके आक्रमण करेगा। उसी प्रकार क्या आता है दोस्तों, हम बात कर सकते हैं एक और जाति आएगी आपकी, एक और जाति आती है कौन सी, मंगोल। जो दोस्तों मंगोल आते हैं आपके, जो मंगोल, जो मंगोल लोग आते हैं दोस्तों, तो इन मंगोलों की बात करते हैं कि ये इतिहास में सबसे प्रसिद्ध पशुचारी और शिकारी थे। ये क्या थे, सबसे प्रसिद्ध, हम बोल सकते हैं इनको संग्राहक इतिहास में, और क्या बोल सकते हैं इनको, पशुचारी, जो मतलब पशुओं का पालन करते थे, और इनको क्या बोल सकते हैं, शिकारी।
तो ये इतिहास में प्रसिद्ध पशुचारी, शिकारी, संग्राहक जनजाति कौन सी थी आपके? मंगोल हुआ, मंगोल हुआ करते थे। और ये कहाँ पर थे दोस्तों? हम जब ज्योग्राफी में पढ़ेंगे कौन से एक स्टेपी घास के मैदान, ठीक है ना, स्टेपी घास के मैदान पढ़ते हैं, पढ़ेंगे जब आप, आपने पढ़ा होगा या पढ़ोगे आप जब भी ज्योग्राफी में, तो ये मध्य एशिया का एक पार्ट आता है। कौन सा दोस्तों? मध्य एशिया का। मध्य एशिया के घास के मैदान कौन से? स्टेपी। और अगर उससे थोड़ा सा हम उत्तर की ओर चलते हैं, उससे अगर हम थोड़ा सा उत्तर की ओर चलते हैं तो वहाँ पर आपके क्या आएंगे, जो प्रांत आएंगे, जो भी प्रांत आएंगे वो कौन से प्रांत आएंगे? वन्य क्षेत्र आएंगे। क्या आएंगे वो? वन्य क्षेत्र के प्रांत आएंगे, तो वो वहाँ पर बस-, बसे हुए करते थे। फिर हम बात करते हैं, जैसे हम मंगोलों में बात करते हैं तो मंगोलों में एक प्रसिद्ध व्यक्ति की बात करेंगे, चंगेज खान के बारे में। चंगेज खान की बात करेंगे, एक घटना आती है बारह सौ छह ईस्वी की। बारह सौ छह ईस्वी में चंगेज खान ने क्या किया था, मंगोल और तुर्की जो जनजातियाँ थी उसमें वे क्या करते हैं, एक जागरूकता लाते हैं और एक एकता पैदा कर देते हैं, जिससे क्या होता है ये दोनों मिलने के बाद एक शक्तिशाली सैन्य बल वहाँ पर, वहाँ पर उत्पन्न हो जाता है। और उससे और फिर उसकी जो मृत्यु होती है आपके चंगेज खान की कब होती है दोस्तों, बारह सौ सत्ताईस में। उसके बाद में इनकी बारह सौ सत्ताईस में मृत्यु हो जाती है। तब ये क्या करता है कि उस समय, उस समय इस, ये दोनों जातियाँ जब मिल जाती है, कौन सी आपके मंगोल और तुर्की, तो उसका ये शासक बन जाता है। और बारह सौ सत्ताईस में इसकी क्या हो जाती है, एक मृत्यु हो जाती है। तो उसके उत्तराधिकारियों के रूप में क्या होता है, यहाँ पर उसके जो उत्तरा, उत्तराधिकारियों के सामने एक विशाल साम्राज्य वहाँ पर खड़ा होता है, ठीक है। तो वो उत्तराधिकारी उसी साम्राज्य को लेकर धीरे धीरे यहाँ पर चलते हैं। तो अलग-अलग समय में इसके अंतर्गत क्या होता है, जैसे आपके रूस का क्षेत्र आ जाता है, पूर्वी यूरोप आता है, कुछ चीन का भाग आ जाता है, ये मध्य पूर्व का जो खास, खासा एक स्थान आता है, तो खासा बड़ा, उस हिस्से को भी ये क्या कर लेते हैं, धीरे धीरे इसमें शामिल कर लेते हैं। और मंगोलों के पास हम देखते हैं कि एक बहुत ही बड़ा शक्तिशाली सैन्य बल होता है जो सुसंगठित प्रशासनिक व्यवस्थाओं के साथ चलता है। धीरे धीरे ये विभिन्न जाति और धार्मिक समूह के समर्थन पर क्या हो जाता है, आधारित हो जाता है। तो इस ये मंगोल भी उस, वो मंगोल भी उस समय क्या हुआ करती थी, आपकी एक बहुत बड़ी जाति हुआ करती थी, ठीक है ना दोस्तों। तो हमने इसके, इसमें जो मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्ड क्या देखे थे, जैसे पहला पहला वर्ण देखा था, वर्ण आधारित समाज आता है, फिर जाति, फिर जनजाति देखा था, फिर हमने एक टांडा देखा था, टांडा क्या होता है, हमने कुल देखा था, हमने गढ़ देखा था, हमने यहाँ पे गडरिये देखे थे, यहाँ पे हमने चौरासी शब्द का उपयोग किया था, भुइया हमने भूस्वामी के रूप में किया था, हमने यहाँ पर दोस्तों आपके पाइक जो क्या होता था, जबरन, जिनको बिना आय के यहाँ पर उनका काम किया जाता था, खेल किसको कहा जाता था, तो कुल हुए थे अहोम के, उनको खेल कहा जाता था। हमने एक बुरंजी नामक एक व्यक्ति के ऐतिहासिक जिन्होंने आपके असमिया भाषा में उनका अपने कृत्यों का उल्लेख किया था, ठीक है। यहाँ पे हमने एक जनगणना की थी, किसकी, पाइकों की जनगणना की जाती थी, ठीक है ना। जहाँ पर पाइक कम होते थे उनको ज़्यादा संख्या वाले स्थान पर उनका स्थानांतरण कर दिया जाता था। तो इन सभी इन चीज़ों का हमने क्या किया था, यहाँ पर उल्लेख किया था, ठीक है दोस्तों।